नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों, अपन जो Rajasthan Police Constable परीक्षा 2020 हेतु New Pattern पर आधारित मॉडल पेपर कर रहे थे, उसमें से अब तक आपके एक पेपर आ चुका है। ये मॉडल पेपर सेकेंड है। यदि आपने पहले वाला नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, वहाँ से देख सकते हो। ये पूरा आपके मॉडल पेपर एकदम New Pattern पर आधारित है। इसमें आपके 100 क्वेश्चंस रहेंगे। वैसे आपके एग्जाम 150 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, दो घंटे का समय मिलेगा। इस मॉडल पेपर में आपके रीजनिंग के क्वेश्चन शामिल नहीं किए गए हैं, बाकी आपके कंप्यूटर के 10 क्वेश्चन हैं और महिला और बाल अपराध के भी 10 क्वेश्चन, राजस्थान जीके के 45 क्वेश्चन हैं, इंडिया जीके इनके आपके 35 क्वेश्चन जिसमें करंट अफेयर्स हैं, इंडिया जीके हैं और विज्ञान के क्वेश्चंस रहेंगे। तो ये सभी क्वेश्चंस नए पैटर्न पर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मॉडल पेपर पूरा अटेम्प्ट जरूर कीजिए, यहाँ से आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि आपको तैयारी को कितना बूस्ट करना है, कितनी आपकी तैयारी है। तो लास्ट में कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपके 100 में से कितने क्वेश्चंस करेक्ट हो रहे हैं। तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है कंप्यूटर के क्वेश्चंस। तो जो पहला सवाल है कि सीडी या फिर डीवीडी में फाइल कॉपी करने के प्रोसेस को क्या कहते हैं? ए है storing, B burning, C pasting, D assembling. यदि आप समय ज़्यादा लेना चाहते हो तो वीडियो को पॉज करके आंसर दे सकते हो। सीडी डीवीडी में फाइल कॉपी करने के प्रोसेस को क्या कहा जाता है? तो इसे स्टोरिंग बोला जाता है। ऑप्शन ए करेक्ट है। यहाँ पे स्टोरिंग होगा, बर्निंग नहीं, स्टोरिंग। सीडी या डीवीडी में फाइल कॉपी करने को स्टोरिंग कहा जाता है। अगला सवाल यहाँ पे निम्न में से कौन सा निर्देश एम एस वर्ड 2010 में कॉपी फॉर्मेटिंग के लिए उपयोग में लिया जाता है? कौन सा निर्देश एम एस वर्ड 2010 में कॉपी फॉर्मेटिंग के लिए उपयोग में लिया जाता है? तो control plus shift plus V, control plus shift plus C, control plus C या फिर control plus A L T plus V. कौन सा यहाँ पे कॉम्बाइनेशन रहेगा? कॉपी फॉर्मेटिंग का मतलब जैसे कि ये एक पैराग्राफ है, इसमें जो फॉर्मेटिंग है, कितने यहाँ पे साइज है, वर्ड की लेंथ कितनी है, स्पेस कितना, तो सेम टू सेम फॉर्मेटिंग आपको किसी अन्य पैराग्राफ में रखनी है तो उसे कॉपी फॉर्मेटिंग कहेंगे। और उसके लिए जो कमांड दिया जाता है, कॉम्बिनेशन की रहेगी, वो आपके ऑप्शन बी हो जाएगा, control plus shift plus C है कॉपी फॉर्मेटिंग के लिए, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट वन यहाँ पे निम्न में से कौन सी नेटवर्क टोपोलॉजी नहीं है? तो कौन सी आपके ऑप्शन देखिए, mesh topology, tree topology, moon topology, star topology. कौन सी नेटवर्क टोपोलॉजी नहीं है? तो इसमें हो जाएगा आपकी moon topology, option C correct है। अगला क्वेश्चन नंबर चार, एक आधार लाइन से ऊपर की तरफ उठा हुआ एवं छोटा अक्षर कहलाता है। तो कैप्स स्क्रिप्ट, राइज्ड, आउटलाइंड या सुपर स्क्रिप्ट।
तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सुपर स्क्रिप्ट। मतलब क्या हुआ, जैसे कि मेरे को लिखना है दो की घात तीन, तो ये दो की तीन क्या है, तीन आपके सुपर स्क्रिप्ट में रहेगा, आधार लाइन से ऊपर की तरफ उठा हुआ है, वो छोटा अक्षर है, इसे सुपर स्क्रिप्ट बोला जाता है। और ये कौन सी शॉर्टकट की के माध्यम से आप कर सकते हो, तो सुपर स्क्रिप्ट के लिए आपको करना पड़ेगा कंट्रोल, कंट्रोल के साथ आपको दबाना पड़ेगा शिफ्ट है, और उसके साथ आपको प्लस प्रेस करना पड़ेगा। तो तीन की का कॉम्बिनेशन से आप सुपर स्क्रिप्ट कर सकते हो। Press and hold control and shift दोनों को आपको दबाए रखना है, फिर आपको प्लस वाला की प्रेस करना है तो आपके सुपर स्क्रिप्ट में वो चला जाएगा। सब स्क्रिप्ट की बात करें तो जैसे कि मेरे को लिखना है ये ए है, इसके नीचे लिखना है बी, तो ये आपके हो जाएगा सब स्क्रिप्ट हो जाएगा नीचे की तरफ। और सब स्क्रिप्ट के लिए जो शॉर्टकट की है, दोनों की शॉर्टकट की काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आपको याद में ज़रूर रखना है, एग्जाम में आ सकती है। सब स्क्रिप्ट के लिए आपको कंट्रोल के साथ में बराबर प्रेस करना है, ये वाला symbol press and hold control then press, ये इक्वल वाला। तो अगला सवाल यहाँ पे pdf का पूरा नाम क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। pdf इसकी फुल फॉर्म क्या है, तो ए है processing document file, publish document file, portable document file या पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट। pdf का फुल फॉर्म क्या है, तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट हो जाएगा। बात करें इन सभी क्वेश्चंस की pdf की मॉडल पेपर की, जैसे कि फर्स्ट वाला भी मैंने डाल दिया है, तो वो सभी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। आप देख सकते हो इसमें लगभग बत्तीस हज़ार प्लस कैंडिडेट लाभ ले रहे हैं, तो आप भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक से क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। और यदि आप एसएससी और रेलवे की प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना चाहते हो तो डिस्काउंट डील के तहत मिल रहे हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पेमेंट की लिंक है, पेमेंट के बाद आप यहाँ पर व्हाट्सएप कीजिए नंबर पर, आपको तुरंत pdf फाइल मिल जाएगी। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक कीजिए। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर छः है, निम्न में से कौन सा क्लाउड स्टोरेज नहीं है। क्लाउड स्टोरेज की बात करें तो जैसे कि पहले ऑप्शन देख लीजिए, Google Drive, hard drive, Dropbox, Microsoft OneDrive. कौन सा क्लाउड स्टोरेज नहीं का पूछा है आपको, तो नहीं के केस में यहाँ पे हार्ड ड्राइव हो जाएगा। क्लाउड स्टोरेज जो ऑनलाइन स्टोरेज होती है उन्हें क्लाउड स्टोरेज बोला जाता है। जैसे कि गूगल ड्राइव में आपको स्पेस मिलती है पंद्रह जी बी की फ्री, तो वो एक क्लाउड स्टोरेज है, वहाँ पर कोई भी आपके हार्डवेयर प्रयोग में नहीं हो रहा, मेमोरी कार्ड वगैरह, तो उसे अपन क्लाउड स्टोरेज कहेंगे। इसी प्रकार ड्रॉप बॉक्स में भी ऑनलाइन स्टोरेज का फंक्शन है, माइक्रोसॉफ्ट वन ड्राइव में भी है, तो ये क्लाउड स्टोरेज में श्रेणी में आते हैं। हार्ड ड्राइव आपका क्लाउड स्टोरेज नहीं है, ये फिजिकली इसमें आप देखते हो जो भी स्टोर करते हो। अगला सवाल यहाँ पे कंप्यूटर से अटैच डिवाइस को ऑपरेट एवं कंट्रोल करने के लिए कौन सा यहाँ पर सॉफ्टवेयर की ज़रूरत है। कंप्यूटर से अटैच डिवाइस को कंट्रोल करने के लिए, ऑपरेट करने के लिए application software, processing device, device driver और या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसमें आपके करेक्ट आंसर हो जाएगा डिवाइस ड्राइवर की ज़रूरत है। जो भी कंप्यूटर से अटैच डिवाइस है उनको ऑपरेट और कंट्रोल करने के लिए ऑप्शन सी करेक्ट है।
अगला सवाल जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक्सेल 2003 और एक्सेल 2007 व एक्सेल 2010 में फाइल को क्रमशः किस एक्सटेंशन में सेव किया जाता है? तो इनमें जो फाइल होती है एक्सेल में कौन से एक्सटेंशन में सेव होती है? जैसे कि pdf भी एक एक्सटेंशन है, डॉट डी ओ सी, ये तो इसमें भी जो फाइल सेव होती है वो किस एक्सटेंशन में होती है? तो ये देखिए X L S X, X L S, X L S X option है, D O C X, D O C, D O C X, X L S, X L S X, X L S X या फिर ऑप्शन डी। तो ये कौन से फॉर्मेट में सेव होती हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपके ऑप्शन सी। जो एक्सेल 2003 है, ये जो एक्सेल की फाइल है वो सेव होगी एक्स एल एक्स एस फॉर्मेट में, और बाकी इन दोनों की और एक्सेल 2007 और एक्सेल 2010 की फाइल है उनका एक्सटेंशन ये सेम है, एक्स एल एस के साथ में एक्स है, दोनों का एक्स एल एस एक्स। तो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट है। सत्तानवे से लेकर 2003 तक जो एक्सेल वाला सॉफ्टवेयर है उनके लिए फॉर्मेटिंग ये एक्स एल एस है, उसके बाद 2007 और 2010 की एक्स एल एस एक्स रहेगी एक्सटेंशन। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर नौ, विंडोज़ 10 में सभी खुली हुई विंडो को मिनिमाइज करने के लिए निम्न में से कौन सी कमांड को उपयोग में लिया जाता है? कौन सा शॉर्टकट की रहेगा? विंडोज़ 10 में कोई भी विंडोज़ खुली हुई है उसको आपको मिनिमाइज करना है तो कौन सा कमांड? ए अल्ट के साथ एम है, शिफ्ट के साथ एम, कंट्रोल के साथ डी है, विंडो की रहती है तो विंडो की के साथ डी प्रेस करना है, कौन सा रहेगा? ऑप्शन इसमें आपका डी करेक्ट हो जाएगा। आपको कोई भी विंडो को मिनिमाइज करना है तो विंडो की के होल्ड करके आप डी प्रेस कर दीजिए, तब आपके ये मिनिमाइज हो जाएगी। और बात करें यहाँ पर अल्टरनेटिव वे की, इसके अलावा आप कैसे मिनिमाइज कर सकते हो, तो विंडो की के साथ आप एम प्रेस कीजिए तब भी कोई भी विंडो है वो मिनिमाइज हो जाएगी। विंडो की के साथ एम प्रेस करना या फिर डी प्रेस करना। और यहाँ पर अन्य विकल्प की बात करें तो आप मैक्सिमाइज, मैक्सिमाइज करने के लिए क्या करना होगा, मिनिमाइज तो ये हो गई आपके, मिनिमाइज के लिए आप कर सकते हो विंडो की या फिर विंडो की के साथ एम। वापस आपको मैक्सिमाइज करना है तो विंडो की उसके साथ शिफ्ट की, विंडो की के साथ शिफ्ट की प्रेस करना, फिर एम प्रेस करना, वो दोबारा आपके खुल जाएगी। और यहाँ पे अन्य विकल्प की बात करें तो मिनिमाइज करंट विंडो, जो भी करंट खुली हुई विंडो है उसको मिनिमाइज करने के लिए विंडो एम विंडो डी के अलावा होल्ड विंडो की, विंडो की प्रेस कीजिए, उसके साथ प्रेस डाउन वाली जो नीचे वाली एरो की है उसको प्रेस करेंगे तब आपके ये मिनिमाइज हो जाएगी। फिर अप वाली की है उसको प्रेस करेंगे तो वापस मैक्सिमाइज हो जाएगी। तो ये सभी ऑप्शन है, इसमें कोई भी विकल्प से आप कर सकते हो। और इसमें बात करें कौन सा करेक्ट है तो विंडो की प्लस डी हो जाएगा।
अगला सवाल यहाँ पे टॉगल कुंजियाँ हैं। टॉगल कुंजियाँ ऑप्शन ए स्क्रॉल लॉक कुंजी, B caps lock, C num lock, D उपरोक्त सभी। तो जो टॉगल की रहती है इसमें स्क्रॉल लॉक भी होगा, कैप्स लॉक भी है, नम लॉक भी है। अब बात करें कैप्स लॉक का तो आपको पता है प्रत्येक लेटर को कैपिटल करने के लिए यदि आपने कैप्स लॉक की प्रेस कर दी है तो आप टाइपिंग करेंगे, जो भी लेटर करेंगे टाइप वो कैपिटल में रहेगा। और नम लॉक की बात करें तो नंबर वाला जो पेड रहता है इस साइड में उसको एक्टिव करने के लिए नम लॉक प्रेस करना पड़ेगा आपको। स्क्रॉल लॉक है, अब इसका ज़्यादा उपयोग नहीं होता है, पहले जो माउस नहीं होते थे तब पुराने समय में स्क्रॉल लॉक का उपयोग होता था। स्क्रॉल लॉक का मतलब है यदि आपने स्क्रॉल लॉक की प्रेस कर दी है मतलब ऑन कर दी है, तब आप जो नेविगेशन की रहती है एरो वाली की ऊपर नीचे दाएं बाएं, और यदि आपको देखिए स्क्रॉल लॉक आपके प्रेस नहीं है और आप एरो वाली जैसे कि मैं डाउन की प्रेस करता हूं तो आपके धीरे धीरे पूरा पेज है वो यहाँ पर नहीं आगे जाएगा, सिर्फ एक दो लाइन आगे जाएगी। पूरे पेज को आपको नीचे लेके आना है, तब आपको स्क्रॉल की के साथ एरो की प्रेस करनी पड़ेगी। तो ये स्क्रॉल लॉक कुंजी रहेगी आपकी। तो ये सभी टॉगल कुंजी के अंतर्गत आती हैं। अब देखिए एक स्टिकी की भी होता है। स्टिकी की का क्या मतलब है, जैसे कि मैंने आपको बताया मिनिमाइज़ करने के लिए आपको विंडो की उसके साथ डी प्रेस करना है, दोनों को विंडो की को दबाए रखना है फिर डी प्रेस करना है। आप चाहते हो कि मैं विंडो की को एक बार प्रेस करूं फिर उसको हटा दूं और दोबारा यहाँ पर डी को प्रेस करूं तो वो क्या मिनिमाइज हो जाएगी। तो इसके लिए आपका एक स्टिकी की रहता है जो फंक्शन आपको एक्टिव करना पड़ेगा। स्टिकी की ऑन करने के लिए आप पांच बार शिफ्ट की प्रेस कीजिए, स्टिकी की ऑन हो जाएगी। स्टिकी की का ये मतलब हुआ जैसे कि आपको विंडो की के साथ डी प्रेस करना है तो विंडो की को आपने एक बार प्रेस कर दिया फिर छोड़ दिया और डी को आपने प्रेस किया तब भी आपके मिनिमाइज हो जाएगा। यदि आपके स्टिकी की ऑन नहीं है तब आपको ये विंडो की को दबाए रखना है और डी प्रेस करना है। तो ये रहता है स्टिकी की का फंक्शन। जैसे कि अल्ट प्लस एफ फोर का शॉर्टकट मेरे को दबाना है, कोई भी विंडो को आपको क्लोज करना है, उस केस में यदि आपने अल्ट की प्रेस कर दी, स्टिकी की ऑन है, अल्ट की एक बार प्रेस कर दी, उसको छोड़ दिया, फिर आपने एफ फोर जो फंक्शन कुंजी है उसको प्रेस करेंगे तो आप विंडो क्लोज कर पाओगे यदि स्टिकी की ऑन है। नहीं है तो आपको दबाए रखना होगा। आप देख लेते हैं राजस्थान जीके के जो कि 45 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कल्चर के पूछे जाएंगे, जियोग्राफी, इसमें सभी राजनीतिक वगैरह क्वेश्चंस रहेंगे राजस्थान जीके के। और यहाँ पर आपको विस्तृत व्याख्या सहित मिलने वाले हैं, तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहना। तो आपके सामने जो पहला सवाल है, राजपूत राजाओं ने मुगलों के साथ सहयोग की नीति कब अपनाई थी? 1631, 1562, 1614 या फिर 1636 में। राजपूत राजाओं ने मुगलों के साथ सहयोग की नीति कब अपनाई थी? तो इसमें ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, पंद्रह ईस्वी के बाद अपनाई थी।
अकबर स्वयं दूरदर्शी था, वह राजपूतों की शक्ति को अच्छी तरह से पहचानता था और राजपूत हिंदी साम्राज्य की स्थापना के नाम पर अन्य हिंदू शासकों को संगठित कर मुगल साम्राज्य की सुरक्षा के खतरे में डाल सकते थे। संभावित खतरे को दूर करने के उद्देश्य से अकबर ने राजपूतों के साथ मित्रता, भाई अकबर को खतरा था कि राजपूत संगठित होकर कभी भी हमको खतरे में डाल सकते हैं, इसलिए राजपूतों के साथ उन्होंने मित्रता, उदारता, वैवाहिक संबंध की नीति अपनाकर उन्हें शत्रु के बदले मित्र बनाने का निर्णय लिया। पंद्रह सौ बासठ ईस्वी के बाद रहेगा जो यहाँ पर राजपूत राजाओं ने मुगलों के साथ सहयोग की नीति अपनाई थी, वो पंद्रह सौ बासठ ईस्वी के बाद अपनाई थी। अगला सवाल यहाँ पे ढूंढाड़ राज्य की स्थापना किसके द्वारा की गई? ढूंढाड़ राज्य की स्थापना ए है अर्णोराज, बी बीका, सी हमीरदेव, डी दुला राय या धौला राय के द्वारा। ढूंढाड़ राज्य की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो इसमें आपके ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, दुलिया राय या फिर धौला राय के द्वारा ढूंढाड़ राज्य की स्थापना की गई थी। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर तेरह, राजस्थान के संलग्न जिले कौन कौन से हैं जो पास पास संलग्न हैं? ए है सिरोही बाड़मेर जैसलमेर, बी झालावाड़ बूंदी टोंक, सी सिरोही पाली नागौर, चार नंबर है आपके चुरू झुंझुनू जयपुर। कौन से जिले यहाँ पर संलग्न हैं? ऑप्शन तीन आपके करेक्ट हो जाएगा, सिरोही पाली नागौर है, ये जुड़े हुए हैं संलग्न जिले। और उपरोक्त यहाँ पे अगला सवाल आपके सामने कि उत्तर दक्षिण विस्तार जिले जिस जिले का है वह है, उत्तर दक्षिण विस्तार कौन से जिले का है? झालावाड़, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, झुंझुनू। तो ये काफ़ी इजी क्वेश्चन रहेगा आपके लिए, उत्तर दक्षिण विस्तार जिस जिले का है। तो यहाँ पर सभी मैं टिपिकल क्वेश्चन नहीं दे रहा हूँ, जैसा पेपर में आएगा आपको पता है सौ परसेंट क्वेश्चन डिफिकल्ट नहीं आते हैं, वहाँ पर कुछ ईजी भी आते हैं। तो उत्तर दक्षिण विस्तार वाले जिले की बात करें तो इसमें आपके ऑप्शन दो करेक्ट हो जाएगा, भीलवाड़ा। नेक्स्ट में यहाँ पे क्वेश्चन नंबर पंद्रह, छप्पन बेसिन जिस जिले में है वह है छप्पन बेसिन, अलवर, बांसवाड़ा, पाली, टोंक। तो इसमें आपके करेक्ट आंसर हो जाएगा दो नंबर, बांसवाड़ा में है छप्पन बेसिन। छप्पन का मैदान तो बांसवाड़ा में है, लेकिन आ जाए छप्पन की पहाड़ियाँ कहाँ पर है तो ये बाड़मेर, नाकोड़ा बाड़मेर में है छप्पन की पहाड़ियाँ, छप्पन का मैदान बांसवाड़ा में है। और अन्य क्षेत्रों के नाम की बात करें तो भोमट क्षेत्र, ये उदयपुर, डूंगरपुर, सिरोही, इनका क्षेत्र भोमट क्षेत्र कहलाता है। देश हरो, उदयपुर में जरगा व रागा पहाड़ियों का हरा भरा क्षेत्र देश हरो कहलाता है। थली क्षेत्र की बात करें तो पाली, नागौर, बीकानेर, गंगानगर, चुरू का क्षेत्र आपकी थली है। जांगल प्रदेश बीकानेर है। सपाद लक्ष्य सांबर है। अहिस्त्रपुर ये कहा जाता है नागौर को। ऊपर माल है बिजोलिया से भैंसरोडगढ़ का क्षेत्र है, ऊपर माल कहा जाता है। तो ये सभी इंपॉर्टेंट क्षेत्र। क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्न में से कौन सा किला अरावली पर्वतमाला में स्थित नहीं है? कुंभलगढ़, चित्तौड़गढ़, नाहरगढ़, गागरोन। तो इसमें हो जाएगा करेक्ट आंसर, I hope आपने कर दिया होगा। तो चार नंबर करेक्ट है। अरावली पर्वतमाला में स्थित कौन सा नहीं है? गागरोन का किला जो कि झालावाड़ में है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्य का सबसे बड़ा कृषि जलवायु खंड कौन सा है?
आर्द्र दक्षिणी मैदानी क्षेत्र, सिंचित उत्तरी पश्चिमी मैदानी क्षेत्र, शुष्क पश्चिमी मैदानी क्षेत्र, बाढ़ संभाव्य पूर्वी मैदानी क्षेत्र। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से पूछा है राज्य का सबसे बड़ा कृषि जलवायु खंड कौन सा है? तो इसमें ऑप्शन तीन करेक्ट हो जाएगा, शुष्क पश्चिमी मैदानी क्षेत्र है सबसे बड़ा कृषि जलवायु खंड है क्षेत्रफल की दृष्टि से। और जो ये शुष्क पश्चिमी मैदानी क्षेत्र है यहाँ वर्षा बहुत ही कम होती है और वर्षा की बात करें तो ये 10 सेंटीमीटर से कम तथा शेष भागों में 20 सेंटीमीटर से कम वार्षिक वर्षा, जहाँ पर सुदूर पश्चिमी भाग है वहाँ पर 10 सेमी से कम होती है। औसत तापमान 30 से 40 डिग्री सेल्सियस और शीत ऋतु में 12 से 16 रहता है। इस प्रदेश की जलवायु गर्म व शुष्क होती है। और इसमें कौन से जिले आते हैं? तो बाड़मेर, जैसलमेर, जोधपुर का पश्चिमी भाग, बीकानेर का पश्चिमी है, गंगानगर का दक्षिणी भाग है, वो इसमें आते हैं शुष्क पश्चिमी मैदानी क्षेत्र। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 18, राजस्थान में यहाँ पर कथन और आपको दिए गए हैं कौन सा रीजन दिए गए हैं। तो पहला कथन है राजस्थान में पाई जाने वाली सिरोजम मिट्टी की उर्वरा शक्ति अपेक्षाकृत कम होती है। जो सिरोज्म मिट्टी होती है उसकी उर्वरा शक्ति कम होती है। और बी दे रखा है सिरोजम मिट्टी में नाइट्रोजन तथा कार्बनिक पदार्थों की कमी होती है। तो ऑप्शन की बात करें, ए सही है आप देख सकते हो, और कौन सा सही है और क्या ये आर ए की सही व्याख्या करता है या फिर नहीं करता है वो भी आपको बताना है। और ये आप देख सकते हो दोनों स्टेटमेंट, सिरोजम मिट्टी में नाइट्रोजन तथा कार्बनिक पदार्थों की कमी पाई जाती है। तो इसमें सी करेक्ट हो जाएगा, ए और आर है दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं और आर ए की सही व्याख्या भी करता है, तो इसमें ऑप्शन सी करेक्ट है। सिरोज्म मिट्टी की बात करें तो ये पीले और भूरे रंग की मिट्टी है, सिरोज्म होती है। इसका विस्तार ज़्यादातर अरावली के पश्चिम में पाया जाता है। सिरोज्म मिट्टी का विस्तार की बात करें तो पाली, नागौर, अजमेर व जयपुर जिले के बहुत बड़े क्षेत्र में पाया जाता है। तो ये जिले हैं, इसमें सिरोज्म मिट्टी पाई जाती है। सिरोज्म मिट्टी छोटे टीलों वाले भागों में पाई जाती है और इसकी उर्वरा शक्ति है वो कम होती है। कारण है सिरोज्म मिट्टी में नाइट्रोजन में कार्बनिक पदार्थों की कमी होती है और ये राजस्थान में पाई जाती है। नेक्स्ट वाले यहाँ पे चंबल नदी का प्राचीन नाम क्या है? इजी क्वेश्चन, खारी, लूनी, चर्मण्वती, पार्वती। चंबल का प्राचीन नाम खारी, लूनी, चर्मण्वती, पार्वती, तो इसमें चर्मण्वती हो जाएगा, ऑप्शन तीन करेक्ट है। और चंबल नदी इस नदी को चर्मण्वती नदी, राजस्थान की कामधेनु, नित्यवाही नदी आदि नामों से भी जाना जाता है चंबल नदी को। इसकी सहायक नदियों की बात करें तो आलनिया, पनवन, बनास, कालीसिंध, पार्वती, बामनी, कुराल, मेज व छोटी कालीसिंध नदी है, इनकी सहायक नदियां जो इनसे निकलती हैं। अगला सवाल यहाँ पे इंग्लैंड की महारानी मेरी की दिसंबर 1911 की भारत यात्रा के स्मरणार्थ क्वीन मैरी जनाना घाट का निर्माण कहाँ किया गया? जो इंग्लैंड की महारानी जिनका नाम मैरी है वो दिसंबर 1911 की भारत यात्रा को यादगार करने हेतु क्वीन मैरी जनाना घाट, क्वीन मैरी जो महिला घाट का निर्माण कहाँ पर किया गया? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नक्की झील, आना सागर झील, पुष्कर सरोवर पुष्कर में, पिछोला झील उदयपुर में। तो यहाँ पर क्वीन मैरी जनाना घाट का निर्माण हुआ था पुष्कर सरोवर पुष्कर में हुआ था। ऑप्शन तीन करेक्ट है। और यहाँ पर अर्ध चंद्राकार में फैली इस झील में बावन घाट बने हुए हैं, इसमें जनाना घाट भी है। और 1809 में मराठा सरदारों ने गो घाट का पुनर्निर्माण यहाँ पर कराया था। और बात करें इस घाट की जो जनाना घाट है, और 1911 में महारानी मैरी जब पुष्कर देखने आई थी तो उसने यहाँ महिलाओं के लिए अलग घाट का निर्माण कराया और फिर इसका नाम पड़ गया महिला घाट है। और इसी स्थान महिला घाट पर महात्मा गांधी की अस्थियाँ प्रवाहित की गई थी, तभी से इसे गांधी घाट भी कहते हैं महिला घाट को। जब गांधी जी की अस्थियाँ प्रवाहित हुई थी यहाँ पे विसर्जित, और इसका नाम पड़ गया गांधी घाट। अगला सवाल यहाँ पे, ईसरदा बांध किस जिले में है? ईसरदा बांध झालावाड़, चित्तौड़गढ़, सवाई माधोपुर या फिर करौली में। ईसरदा बांध किस जिले में है? तो ये है सवाई माधोपुर जिले में। ऑप्शन तीन करेक्ट हो जाएगा। सवाई माधोपुर और टोंक में स्थित इस बांध के सभी गेट खोलने पर बांध में एक भी बूंद जल शेष नहीं रहता है। ये इसकी विशेषता है ईसरदा बांध की, जो कि सवाई माधोपुर टोंक में है और यहाँ पर दोनों में है, दोनों जिलों के क्षेत्र में। अगला सवाल यहाँ पे, राजपूताना के किस राज्य के शासक ने अजमेर में लॉर्ड मेयो द्वारा आयोजित दरबार में भाग नहीं लिया था? तो राजपूत के राजपूताना शासक में कौन से शासक ने अजमेर में जो लॉर्ड मेयो के द्वारा एक आयोजित दरबार था उसमें भाग नहीं लिया था? जोधपुर, भरतपुर, बीकानेर, कोटा। तो इसमें आपका सही जवाब हो जाएगा कोटा के शासक ने। ऑप्शन चार करेक्ट है। भाग क्यों नहीं लिया बात करें तो 22 अक्टूबर 1870 को भारत के तत्कालीन गवर्नर जनरल और वायसराय लॉर्ड मेयो ने राजपूताना के सभी राजाओं और महाराजाओं का अजमेर में एक दरबार आयोजित किया था, जिसमें राजपूताना के सभी राजा महाराजाओं को आमंत्रित किया गया था। इस दरबार में भाग लेने के लिए उदयपुर, जोधपुर, बूंदी, किशनगढ़, झालावाड़, टोंक और शाहपुरा इत्यादि के महाराजाओं ने भाग लिया। और इस दरबार में कोटा महाराव को आमंत्रित नहीं किया गया था, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में उनकी भूमिका को संदिग्ध माना गया था। सो कोटा महाराव को आमंत्रित नहीं किया गया था, इसलिए उन्होंने भाग नहीं लिया था। बात करें जोधपुर के महाराजा थे उस समय तख्त सिंह, वो दरबार में शामिल होने के लिए गए तो थे, लेकिन वहां पर उन्होंने भी भाग नहीं लिया। जोधपुर के महाराजा तख्त सिंह दरबार में शामिल होने के लिए आए, लेकिन वहां जयपुर और उदयपुर नरेशों की कुर्सियां जो सीटिंग व्यवस्था है, इसमें जयपुर और उदयपुर के राजाओं की कुर्सी उनसे आगे लगी देखकर वो दरबार में शामिल हुए बिना लौट गए। उस समय जोधपुर के महाराजा का बहुत ही ज़्यादा सम्मान दिया जाता था और अंग्रेज सरकार उस समय जोधपुर के नरेश के आगमन पर सत्ताईस तोपों की सलामी देती थी।
किंतु जब ये घटना पता चली इनको लॉर्ड मेयो को, तो वो नाराज होकर तख्त सिंह को दी जाने वाली तोपों की सलामी की संख्या है वो पहले सत्ताईस दी जाती थी, वो पंद्रह कर दी है, उस समय कर दी थी। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, निम्न में से कौन सा जोड़ा गलत है? तो यहाँ पर देखिए रेगिस्तान का जलमहल और इसका बताया गया है बाटाड़ू का कुआं, सेवण घास अलवर, संगमरमर नागौर, जोधपुरा सभ्यता जयपुर। कौन सा जोड़ा गलत पूछा है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन दो, सेवण घास अलवर नहीं जैसलमेर में होती है, सेवण घास है वो जैसलमेर में। रेगिस्तान का जलमहल बाटाड़ू का कुआं है जो कि बाड़मेर जिले में है। संगमरमर ये मकराना का आप जानती हो नागौर में। जोधपुरा सभ्यता नाम से ऐसे लगता है कि जोधपुर में होगी, नहीं ये जयपुर में है। जो पुरातात्विक स्थल है जोधपुरा सभ्यता कहाँ पर है? जयपुर में है। और मकराना के संगमरमर का उपयोग ताजमहल के निर्माण में भी किया गया था। अगला सवाल यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, देश की सबसे कम क्षेत्रफल की बाघ परियोजना जिसमें बाघ, बघेरे, नीलगाय, चीतल, रीछ, जरख व चिंकारा आदि पाए जाते हैं। तो देश की सबसे कम क्षेत्रफल की बाघ परियोजना जिनमें ये सभी पशु पाए जाते हैं। तो ऑप्शन है सरिस्का अभ्यारण्य, कुंभलगढ़ अभ्यारण्य, रणथंभौर अभ्यारण्य, नाहरगढ़ अभ्यारण्य। तो इसमें आपके करेक्ट आंसर हो जाएगा तीन नंबर रणथंभौर अभ्यारण्य, जो कि तीन सौ बानवे वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल देश की सबसे कम क्षेत्रफल की बाघ परियोजना में ये उन्नीस सौ पचपन में स्थापित हुआ था और ये उद्यान उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में बाघ परियोजना में शामिल किया गया था। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, कौन सा जिला इसबगोल उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? इसबगोल उत्पादन के लिए झालावाड़, जालोर, बूंदी, पाली। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपके ऑप्शन दो, इसबगोल उत्पादन के लिए जालोर प्रसिद्ध है। निम्न में से कौन सा युग्म जो पशु मेले से संबंधित है सही है? तो पशु मेला और स्थान से संबंधित जो युग्म दे रखे हैं कौन से सही है? मल्लीनाथ तिलवाड़ा, बलदेव अलवर, रामदेव, जो ये सभी पशु मेला है, मल्लीनाथ पशु मेला, बलदेव पशु मेला, श्री रामदेव पशु मेला, वीर तेजाजी पशु मेला। कौन सा सुमेलित सही है? तो मल्लीनाथ पशु मेला है, ये तिलवाड़ा बालोतरा के पास बाड़मेर में लग स्थान है इसका, और बाकी सभी सुमेलित नहीं है। मल्लीनाथ पशु मेला तिलवाड़ा बाड़मेर राजस्थान का सबसे पुराना पशु मेला है और ये पशु मेला चैत्र बदी एकादशी से एकादशी से लेकर चैत्र सुदी एकादशी तक लूनी नदी के किनारे भरता है। तो ये चैत्र बदी एकादशी से चैत्र सुदी एकादशी तक लूनी नदी के किनारे भरता है। और वीर योद्धा रावल मल्लीनाथ की स्मृति में आयोजित इस पशु मेले में थार पारकर, कांकरेज आदि नस्ल के बैलों की बिक्री होती है। बाकी जो ऑप्शन में थे आपके बलदेव, रामदेव, वीर तेजाजी, तो बलदेव पशु मेला है ये मेड़ता सिटी नागौर में भरता है और रामदेव पशु मेला मानासर नागौर में, वीर तेजाजी पशु मेला परबतसर नागौर में भरता है। और वीर तेजाजी की बात करें तो ये पशु मेला लोक देवता वीर तेजाजी की स्मृति में श्रावण मास की पूर्णिमा से भाद्रपद मास के अमावस्या तक लगता है।
और आमदनी के हिसाब से प्रदेश का सबसे बड़ा माने जाने वाला ये पशु मेला नागौरी बैलों के लिए बिक्री के लिए प्रसिद्ध है। जो वीर तेजाजी पशु मेला है ये आमदनी के हिसाब से प्रदेश का सबसे बड़ा पशु मेला है। भारत का सबसे बड़ा पशु मेला कौन सा है? रेलवे एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, तो सोनपुर पशु मेला बिहार में है। अगला सवाल, राजस्थान का मंगला एक क्षेत्र किससे संबंधित है? मंगला वन तो घना मरुस्थल को कहा जाता है, परमाणु विस्फोट का क्षेत्र है, कोयला का है या फिर तेल व गैस भंडार का है। तो मंगला वन क्षेत्र है ये बाड़मेर में है, तेल व गैस भंडार का क्षेत्र है जो कि बाड़मेर सांचौर बेसिन में खोजे गए तेल क्षेत्र से संबंधित है। मंगला वन ये British company Cairn Energy India Limited ने बाड़मेर के बायतू कवास ब्लॉक के नागाना गांव में खोदे गए कुएं में अथाह तेल भंडार काफ़ी कम गहराई में प्राप्त किए गए हैं। और नागाना गांव में खोदा गया ये कुआं 10 फेब 2004 को देश को समर्पित कर इसका नाम मंगला वन रखा गया। और जो तेल व गैस के भंडार की बात करें तो कुएं बाड़मेर में जैसे कि सरस्वती तेल क्षेत्र है, रागेश्वरी है, कामेश्वरी है, ऐश्वर्या है, ये सभी बाड़मेर के हैं। अगला सवाल यहाँ पे सांगानेर जयपुर विशेष रूप से प्रसिद्ध है। सांगानेर जयपुर विशेष रूप से प्रसिद्ध है हस्तनिर्मित कागज के लिए, खिलौनों के लिए, हस्तनिर्मित औजार के लिए या फिर ऊनी गलीचे के लिए। ऑप्शन आपका एक करेक्ट हो जाएगा, हस्तनिर्मित कागज के लिए सांगानेर जयपुर है, ये विशेष रूप से प्रसिद्ध है। ऑप्शन एक इसमें करेक्ट है। और राजस्थान में हाथ से कागज़ बनाने के लिए घोसुंडा उदयपुर और ये आपका सांगानेर जयपुर प्रसिद्ध है। इसके अलावा घोसुंडा उदयपुर भी हाथ से कागज़ निर्माण के लिए प्रसिद्ध है। क्वेश्चन नंबर 29, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में कार्यशील जनसंख्या दर है। तो 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में कार्यशील जनसंख्या दर पूछा है। कार्यशील जनसंख्या दर तैंतालीस पॉइंट साठ, बयालीस पॉइंट एक, चौवालीस और या फिर अड़तालीस पॉइंट छः है। तो 2011 की बात करें तो 43.6 हो जाएगी कार्यशील जनसंख्या। और भारत में ये कितनी है जनगणना 2011 के अनुसार? तो भारत में कार्यशील जनसंख्या है उनतालीस पॉइंट उन्यासी है। और बात करें यहाँ पे जनगणना 2001 के अनुसार राजस्थान में कार्यशील जनसंख्या कितनी थी? तो 42.1 थी 2001 में और 2011 सेंसस के अनुसार 43.6 है। और कार्यशील जनसंख्या है क्या? तो कार्यशील जनसंख्या उन व्यक्तियों जिसमें महिला और पुरुष दोनों आते हैं, तो उन व्यक्तियों की कुल संख्या को कहा जाता है जिनकी आयु 15 वर्ष से अधिक और चौंसठ वर्ष से कम है। तो ये आयु सीमा आपको ध्यान में रखना है, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि कार्यशील जनसंख्या के लिए जो आयु सीमा है वो क्या है, तो 15 वर्ष से चौंसठ वर्ष तक है।
और इस आयु के मध्य पढ़ने वाली जनसंख्या को भी कार्यशील जनसंख्या इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये जनसंख्या काम करने हेतु सक्षम होती है और इसे श्रम शक्ति में बदला जा सकता है। तो कार्यशील जो कि काम कर सकते हैं, जो 15 से चौंसठ वर्ष से आयु वर्ग वाले यहाँ पर आते हैं और इसमें 2011 सेंसस के अनुसार 43.6 यहाँ पर प्रतिशत कार्यशील जनसंख्या दर है। अगला सवाल, मगरा क्षेत्र विकास कार्यक्रम राजस्थान में कब प्रारंभ किया गया था? मगरा क्षेत्र विकास कार्यक्रम राजस्थान में 2001, 2, 4, 5, 5, 6, 2010, 11। तो ऑप्शन इसमें तीन करेक्ट हैं। 2005 और 6 में मगरा क्षेत्र विकास कार्यक्रम राजस्थान में प्रारंभ किया गया था। मगरा क्षेत्रीय विकास कार्यक्रम 2005-6 में जो प्रारंभ हुआ है, ये राज्य के पाँच जिले जो मगरा क्षेत्र हैं, अजमेर, भीलवाड़ा, पाली, चित्तौड़गढ़, राजसमंद में कार्यरत ये शत प्रतिशत राज्य वित्त पोषित है। केंद्र का नहीं, यहाँ पर सभी पूरा सौ परसेंटेज राज्य का है वित्त पोषित। अजमेर, भीलवाड़ा, पाली, चित्तौड़गढ़ और राजसमंद में ये है। अगला सवाल यहाँ पे, भारत में सौर ऊर्जा उत्पादन में वर्तमान में राजस्थान की स्थिति क्या है? भारत में सौर ऊर्जा उत्पादन में राजस्थान की स्थिति पूछा है। ऑप्शन है प्रथम, द्वितीय, तृतीय या फिर चतुर्थ। तो इसमें सही हो जाएगा द्वितीय, यहाँ पर प्रथम स्थिति है। राजस्थान की बात हो रही है। भारत में सौर ऊर्जा उत्पादन में वर्तमान में राजस्थान की प्रथम स्थिति है, सेकंड गुजरात की है, उसके बाद मध्य प्रदेश और तमिलनाडु की है। बात करें सौर ऊर्जा की दृष्टि से विश्व में प्रथम देश कौन सा है, तो जर्मनी है। सौर ऊर्जा की दृष्टि से जर्मनी का विश्व में प्रथम स्थान है। राजस्थान की प्रथम सौर नीति है, ये अप्रैल 2011 को एकीकृत की गई थी। तो राजस्थान की प्रथम सौर नीति है अप्रैल 2011। राजस्थान का प्रथम सौर ऊर्जा विद्युतीकृत गांव का नाम क्या है, तो ये नया गांव जो कि जयपुर में है, ये पूर्णतः सौर ऊर्जा विद्युतीकृत गांव है, नया गांव जयपुर। अगला सवाल, न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम का उद्देश्य है आधारभूत ढांचा उपलब्ध कराना। न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम का उद्देश्य किसको आधारभूत ढांचा उपलब्ध कराना है? नगरीय जनसंख्या को, ग्रामीण जनसंख्या को, ग्रामीण नगरीय जनसंख्या को या फिर जनजाति जनसंख्या को। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपकी ग्रामीण जनसंख्या को है। न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम मिनिमम नीड्स प्रोग्राम है एमएनपी, जो कि पंचम पंचवर्षीय योजना में शुरू हुआ था उन्नीस सौ चौहत्तर से अठहत्तर की जो पंचम पंचवर्षीय योजना है, इसमें इस कार्यक्रम का शुरुआत हुई थी। उद्देश्य था ग्रामीण क्षेत्रों में जीवन की न्यूनतम सुविधाओं को पहुंचाना। अगला सवाल, बाड़मेर प्रिंट किस नाम से जानी जाती है? बाड़मेर प्रिंट बादला, अजरक, फड़ या फिर पिछवाई। बाड़मेर प्रिंट किस नाम से जानी जाती है? तो बाड़मेर प्रिंट है ये अजरक नाम से जानी जाती है। राजस्थान में बाड़मेर की अजरक प्रिंट जो कि लाल व नीले रंग में दोनों और छपाई के लिए प्रसिद्ध है।
इसके अलावा बाड़मेर में मलीर प्रिंट भी है जो कत्थई व काले रंग की अधिकता है इसमें। बगरू है जो जयपुर की है, बगरू बगरू की बैल बूटों की छपाई जो काला लाल छपाई है और सांगानेर की सांगानेरी प्रिंट। और ये बात करें अकोला की तो चित्तौड़गढ़ की है दाबू प्रिंट, देश विदेश में प्रसिद्ध है। तो चित्तौड़गढ़ अकोला की है, ये दाबू प्रिंट है। बगरू और सांगानेरी है, ये जयपुर की है। मलीर और अजरक प्रिंट है बाड़मेर की। अगला सवाल, कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग राजस्थान के बीकानेर तथा जैसलमेर शहरों से होता हुआ पंजाब से गुजरता है? कौन सा नेशनल हाईवे है जो कि बीकानेर जैसलमेर शहरों से होता हुआ पंजाब से गुजरता है? एन एच आठ, एन एच दस, एन एच ग्यारह या फिर नेशनल हाईवे पंद्रह। करेक्ट हो जाएगा नेशनल हाईवे पंद्रह, ऑप्शन चार करेक्ट है, जो कि राजस्थान का सर्वाधिक लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है वो है पंद्रह। और ये पठानकोट, गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर, जालोर, जोधपुर, समख्याली गुजरात से निकलता है, इन स्थानों से गुजरता है नेशनल हाईवे पंद्रह जो कि राजस्थान का सर्वाधिक लंबा है। आप कमेंट करके बताइए राजस्थान का सबसे छोटा एनएच कौन सा है? नेशनल हाईवे राजस्थान का सबसे छोटा नेशनल हाईवे। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, आहड़ सभ्यता स्थित है। आहड़ सभ्यता ऑप्शन ए यमुना नदी पर, बी बनास नदी, सी चंबल, डी लूणी नदी। तो आहड़ सभ्यता की बात करें तो ऑप्शन दो करेक्ट हो जाएगा, बनास नदी पर है। उदयपुर से तीन किलोमीटर दूर बनास नदी के पास धूलकोट के नीचे आहड़ का पुराना कस्बा दबा हुआ है, जहां से ताम्रयुगीन सभ्यता प्राप्त हुई है। तो ये बनास नदी पर है। राज्य की पारंपरिक एवं विलुप्त हो रही कलाओं के संरक्षण, खोज एवं संवर्धन करने और उनका समन्वित विकास करने के उद्देश्य से स्थापित संस्थान कौन सी हैं, जो कि विलुप्त हो रही कलाओं के संरक्षण और संवर्धन के लिए उद्देश्य से स्थापित संस्थान है? ललित कला अकादमी जयपुर, जवाहर कला केंद्र जयपुर, भारतीय लोक कला मंडल उदयपुर या फिर रविंद्र मंच जयपुर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तीन नंबर, भारतीय लोक कला मंडल उदयपुर, जो कि उन्नीस सौ बावन में स्थापित ये संस्था लोक कलाओं, प्रदर्शन उपयोगी कलाओं का, पुतलियों के शोध, सर्वेक्षण, प्रशिक्षण, लोक कलाओं का प्रचार प्रसार करती है। अगला सवाल है कि शेखावटी ब्रिगेड का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? शेखावटी ब्रिगेड का मुख्यालय फतेहपुर, खेतड़ी, झुंझुनू, सीकर। शेखावटी ब्रिगेड का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये है आपके झुंझुनू में। नेक्स्ट यहाँ पे राणा सांगा व बाबर के मध्य खानवा का युद्ध कब हुआ था? राणा सांगा और बाबर के मध्य 1527, 28, 29, 30। तो ये युद्ध हुआ था दोस्तों 1527 में हुआ था। खानवा का युद्ध 17 मार्च 1527 को बाबर व राणा सांगा के मध्य लड़ा गया था, जिसमें बाबर है विजयी रहा था। और इम्पोर्टेंट युद्ध की बात करें राजस्थान की तो हल्दी घाटी का युद्ध है जो कि 18 जून और कहीं कहीं जैसे कि हिंदी ग्रंथ अकादमी के पुस्तकों में 21 जून लिखा है, राजस्थान बोर्ड की पाठ्य पुस्तकों में 18 जून है। तो हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था 18 जून पंद्रह में। किनके मध्य हुआ था? तो मान सिंह जो कि अकबर की तरफ से थे और महाराणा प्रताप के मध्य हुआ था। देवेर के युद्ध की बात करें तो ये पंद्रह सौ बयासी में हुआ था। ये महाराणा प्रताप व अकबर के मध्य हुआ, जिसमें महाराणा प्रताप विजयी रहे थे और उसके बाद उन्होंने चावंड को अपनी नई राजधानी बनाया था। कर्नल जेम्स टॉड ने अपनी किताब में जहां हल्दी घाटी को थर्मोपोली ऑफ मेवाड़ की संज्ञा दी, वहीं देवेर के युद्ध को मेवाड़ का मैराथन बताया था। सांगरपुर का युद्ध है ये 1436 में हुआ था महाराणा कुंभा और महमूद खिलजी के मध्य, और जिसमें महाराणा कुंभा विजयी रहे थे। तो कुंभा और खिलजी के मध्य सारंगपुर का युद्ध हुआ था 1436 में। अगला सवाल यहाँ पे अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति में अंग्रेजों व जोधपुर की संयुक्त सेना को पराजित करने वाला था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों व जोधपुर की संयुक्त सेना को पराजित करने वाला कौन था? तात्या टोपे, टोंक के नवाब वजीर खां, महाराजा राम सिंह, औवा के ठाकुर कौशल सिंह। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसमें औवा के ठाकुर कौशल सिंह हैं। औवा के ठाकुर कौशल सिंह के नेतृत्व में क्रांतिकारियों ने जोधपुर के महाराजा तख्त सिंह व कैप्टन हितकोट की सेना को औवा के निकट बिथोड़ा पाली नामक स्थान पर 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को हराया था। तो ये हराया था औवा के ठाकुर कौशल सिंह ने। अगला सवाल यहाँ पे राजपूताना मध्य भारत सभा का प्रथम अधिवेशन सन 1919 में कहाँ पर हुआ था? राजपूताना मध्य भारत सभा का प्रथम अधिवेशन जो 1919 में हुआ था वो कहाँ पर हुआ था? दिल्ली, अजमेर, इंदौर, उदयपुर। तो ये हुआ था दोस्तों प्रथम अधिवेशन दिल्ली में, ऑप्शन एक इसमें करेक्ट हो जाएगा। और इसका प्रथम अधिवेशन हुआ था 19 दिसंबर 1919 को दिल्ली के चांदनी चौक स्थित मारवाड़ी पुस्तकालय भवन में जमनालाल बजाज की अध्यक्षता में ये अधिवेशन हुआ था, जिसका उद्देश्य था रियासतों की जनता को राष्ट्रीय कांग्रेस की गतिविधियों से परिचित करवाकर जो भी रियासतें थीं उनको और उनकी जनता को राष्ट्रीय कांग्रेस की गतिविधियों से परिचित करवाकर उनमें राजनीतिक चेतना का विकास करना था। अगला सवाल, भारत की स्वतंत्रता से लगभग 40 वर्ष पूर्व वर्धमान विद्यालय जयपुर के प्रस्तुतकार एवं इसकी स्थापना के उद्देश्य क्या थे? तो जो वर्धमान विद्यालय है भारत की स्वतंत्रता से लगभग 40 वर्ष पूर्व, तो ये 1907 में हुआ था वर्धमान विद्यालय जयपुर में। तो इनकी स्थापना किसने की थी और उद्देश्य क्या था? ऑप्शन आप देख सकते हो इनका उद्देश्य और स्थापना। तो स्थापना की थी अर्जुन लाल सेठी ने, उद्देश्य था क्रांतिकारी नौजवान तैयार करना। और ये जो अर्जुन लाल सेठी, इनकी स्थापना 1907 में की थी। अगला सवाल यहाँ पे मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना किसके द्वारा की गई है? माणिक्यलाल वर्मा, भोगीलाल पांड्या, मोहनलाल सुखाड़िया या फिर पंडित गौरी शंकर। मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना किसके द्वारा की गई है? ऑप्शन इसमें आपका एक करेक्ट है, माणिक्यलाल वर्मा के द्वारा।
मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना हुई थी, कब हुई थी? तो 24 अप्रैल 1938 को ये स्थापना हुई थी। अध्यक्ष थे बलवंत सिंह मेहता, उपाध्यक्ष थे भूरेलाल बया को बनाया गया था, महामंत्री माणिक्यलाल वर्मा बने थे। अगला सवाल, तलवार बंधाई शुल्क था। तलवार बंधाई शुल्क काफी इंपॉर्टेंट शुल्क है। क्वेश्चन ये, तलवार बंधाई शुल्क सैनिक सेवा शुल्क है, धार्मिक शुल्क है, युवराज के विवाह पर सामंतों से लिया जाने वाला शुल्क या फिर उत्तराधिकार शुल्क है। तलवार बंधाई शुल्क, तो इसमें आपका हो जाएगा उत्तराधिकार शुल्क हो जाएगा, ऑप्शन चार करेक्ट है। और नए जागीरदार हैं और कोई नया जागीरदार बनता है तो उनके गद्दी गदीनसानी के समय उत्तराधिकारी बनता है, जा, नया जागीरदार है बना है तो उनका उत्तराधिकारी के रूप में लिया जाने वाला जो उत्तराधिकार शुल्क है इसे बोला जाता है तलवार बंधाई शुल्क है। ये उत्तराधिकार शुल्क से संबंधित है। इसे विभिन्न स्थानों में, राज्यों में अलग-अलग नामों से पुकारा जाता है, जैसे हकमनामा, पेश कसी, कैद खालसा, तलवार बंधाई, नजराना, ये आदि इनके नाम हैं। अगला सवाल है यहाँ पे, बांगड़ प्रदेश के गांधी के नाम से विख्यात स्वतंत्रता सेनानी थे। बांगड़ के गांधी हरिदेव जोशी, मोतीलाल तेजावत, माणिक्यलाल वर्मा, भोगीलाल पांड्या। तो करेक्ट आंसर भोगीलाल पांड्या हैं। इन्हें बांगड़ के गांधी, प्रदेश के गांधी के नाम से जाना जाता है। और इन्होंने भोगीलाल पांड्या ने किसानों के उत्थान हेतु भील सेवा संघ नामक संगठन की स्थापना की थी। और यहाँ पे गांधी की बात करें तो राजस्थान के गांधी के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो गोकुल भाई भट्ट है, राजस्थान के गांधी के नाम से जाने जाते हैं। चिड़ावा के गांधी मास्टर प्यारेलाल गुप्ता, चिड़ावा के गांधी। मारवाड़ के गांधी जय नारायण को कहा जाता है, मारवाड़ के गांधी। मेवाड़ के गांधी माणिक्यलाल वर्मा। आदिवासियों के गांधी वो हैं भोगीलाल पांड्या। मालानी की गांधी है वृद्धि चंद्र जैन। अगला सवाल यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 45, छातों जो अम्ब्रेला के लिए प्रसिद्ध है वो कौन सी जगह है? छातों या फिर अम्ब्रेला है उनके लिए प्रसिद्ध जगह पाली, फालना, जयपुर, सिरोही, कौन सी जगह प्रसिद्ध है छातों के लिए? तो इसमें ऑप्शन दो करेक्ट है आपका, फालना। छातों के लिए, अम्ब्रेला के लिए पाली जिले में स्थित फालना है, ये प्रसिद्ध है। मारवाड़ का कौन सा शासक स्वतंत्रता प्रेमी था जिसने मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं की थी? ये मारवाड़ के कौन से स्वतंत्रता सेनानी जिसने मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं की थी? राव चंद्रसेन, राव उदय सिंह, महाराजा जसवंत सिंह प्रथम, ये और चार नंबर है महाराजा अजीत सिंह। करेक्ट हो जाएगा राव चंद्रसेन थे वो शासक, वो स्वतंत्रता सेनानी जिन्होंने मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं थी, की थी। ये मारवाड़ के शासक थे राव चंद्रसेन। राव चंद्रसेन पंद्रह सौ बासठ से पंद्रह सौ इक्यासी इनका शासनकाल है। ये राव मालदेव के तीसरे पुत्र चंद्रसेन को मारवाड़ का प्रताप कहा जाता है।
मारवाड़ का प्रताप, जैसे कि प्रताप ने नहीं की थी महाराणा प्रताप ने, इसी प्रकार मारवाड़ के प्रताप राव चंद्रसेन है। ये पहला राजपूत शासक था जिन्होंने अकबर की अधीनता स्वीकार नहीं की थी, उसके विरुद्ध मरते दम तक इन्होंने संघ की नीति का अनुसरण किया था। अगला सवाल, राजस्थान में मेवा नगर प्रसिद्ध है। राजस्थान में मेवा नगर है जो बालोतरा के पास में बाड़मेर में, ये किस लिए प्रसिद्ध है? तो पार्श्व जैन मंदिर के लिए, पार्श्वनाथ जैन मंदिर। बी है सूखे मेवों के निर्यात के लिए, सी आपके जीरे के उत्पादन के लिए, और चार नंबर यहाँ पे कठपुतली मदों के निर्यात के लिए। तो राजस्थान में मेवा नगर प्रसिद्ध है पार्श्वनाथ जैन मंदिर के लिए, ऑप्शन एक आपका करेक्ट हो जाएगा। मध्यकालीन मेवात के प्रसिद्ध संत थे। मध्यकालीन मेवात के प्रसिद्ध संत चरणदास, लालदास, हरिरामदास या सुंदरदास। तो करेक्ट वन हो जाएगा आपके लालदास, ऑप्शन दो करेक्ट है, जो कि मुस्लिम संत गदन चिश्ती से दीक्षा प्राप्त कर लालदास ने मेवात क्षेत्र में हिंदू मुस्लिम एकता को बढ़ावा देने का निर्णय लिया था। तो मध्यकालीन मेवात के प्रसिद्ध संत कौन थे? लालदास। अगला सवाल, भारतीय डाक विभाग ने किस लोक देवता की पड़ पर डाक टिकट जारी किया है? कौन से लोक देवता की पड़ पर डाक टिकट है जो जारी किया था? पाबू जी, देवनारायण जी, रामदेव जी या तेजा जी की पड़? किन लोक देवता की पड़ पर यह डाक टिकट जारी हुआ था? तो देवनारायण जी की पड़, ऑप्शन दो करेक्ट हो जाएगा। देवनारायण जी की पड़ है ये गुर्जर भोपों के द्वारा दी जाती है। देवनारायण जी की पड़ ये सबसे पुरानी और सर्वाधिक चित्रांकन व सर्वाधिक लंबी गाथा वाली फड़ है, जिसके चित्रांकन में सर्प का चित्र है तथा इनकी घोड़ी लीलन को हरे रंग से चित्रित किया जाता है। सर्प है और घोड़ी लीलन को हरे रंग से चित्रित किया जाता है। दो सितंबर उन्नीस सौ बानवे को देवनारायण की फड़ पर पाँच रुपये का डाक टिकट है जो जारी किया गया था। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, राजस्थान के लोक साहित्य में किस देवी देवता का गीत सबसे लंबा है? राजस्थान लोक साहित्य में किस देवी देवता का गीत सबसे लंबा है? जीण माता, आई माता, मलीनाथ जी, रामदेव जी। तो इसमें दोस्तों करेक्ट आंसर हो जाएगा जीण माता का गीत है, जो कि राजस्थान के लोक साहित्य में सबसे लंबा गीत है। राजस्थानी लोक साहित्य में जीण माता देवी का गीत सबसे लंबा है। इस गीत को कन फटे जोगी केसरिया कपड़े पहनकर माथे पर सिंदूर लगाकर डमरू एवं सारंगी पर गाते हैं और ये गीत करुण रस से ओतप्रोत है। अगला सवाल यहाँ पे, नोहर तहसील में कौन सा प्रसिद्ध मेला लगता है? नोहर तहसील जो हनुमानगढ़ में है, वहाँ पर कौन सा प्रसिद्ध मेला लगता है? बाणगंगा मेला, चार भुजा मेला, गोगा जी मेला या फिर शीतला माता का मेला। तो ऑप्शन आपका तीन करेक्ट हो जाएगा, गोगा जी का मेला, जो कि गोगा जी की समाधि स्थल गोगा मेड़ी, जिसे शीर्ष मेड़ी कहा जाता है। इसमें प्रतिवर्ष भाद्रपद कृष्ण नवमी गोगा नवमी के नाम से जाना जाता है। तो ये गोगा जी का मेला है, ऑप्शन इसमें तीन करेक्ट है।
अगला सवाल यहाँ पे, धींगा गणगौर किस शहर की प्रसिद्धि है? धींगा गणगौर, अजमेर, झालावाड़, कोटा, उदयपुर। धींगा गणगौर है वो किस शहर की प्रसिद्ध है? तो ये हो जाएगी आपके उदयपुर की प्रसिद्ध गणगौर है धींगा गणगौर। धींगा गवर मारवाड़ क्षेत्र का अनूठा पर्व धींगा गवर बेंतमार गणगौर के नाम से भी जाना जाता है। इसमें कुंवारे युवक शादी के लिए महिलाओं से बेंत की मार खाते हैं और ये त्यौहार प्रतिवर्ष चैत्र शुक्ल तृतीया से शुरू होता है और बैसाख कृष्ण तृतीया तक चलता है। महिलाएं नथ धारण करती हैं। महिलाएं हैं ये नथ धारण कहाँ करती हैं? गले में, अंगुली में, अंगूठे में, नाक में। तो नथ है, नथ करती हैं नाक में धारण, ऑप्शन चार करेक्ट है। नाक के देखिए बाएं नथुने को छेद कर, नथुने की बात करें तो बाएं नथुने को छेद कर पहने जाने वाला सोने की तार से बना मोटा छल्ला जिसमें मोर आदि की आकृति बनी होती है, जो नथ कहलाती है। अगला सवाल यहाँ पे, सीताबाड़ी में किस जनजाति से संबंधित मेला लगता है? सीताबाड़ी में ग्रासिया, भील मीणा, सहरिया, कालबेलिया। सीताबाड़ी में किस जनजाति से संबंधित मेला लगता है? तो ये मेला लगता है सहरिया जनजाति, क्योंकि सीताबाड़ी ये कहाँ पर है? ये बारा में है और सहरिया जनजाति का कुंभ सीताबाड़ी मेला, इन्हें सहरिया जनजाति का कुंभ कहा जाता है, जो कि बारा में भरता है। कोशवर्धन किले का प्रचलित नाम क्या है? कोशवर्धन किले का प्रचलित नाम भटनेर का किला, विजय मंदिर कला किला, शाहबाद का किला या शेरगढ़ का किला। तो ये काफ़ी रिपीटेड क्वेश्चन है। कोशवर्धन किले का प्रचलित नाम है शेरगढ़ का किला, ऑप्शन चार करेक्ट है। और जोधपुर के राजा मालदेव के द्वारा 1540 में निर्माण हुआ था इस दुर्ग का, शेरशाह ने जिसका पुनर्निर्माण कराया था। अगला सवाल यहाँ पे देखिए, ये इस किले के मुख्य द्वार पर अष्ट धातु की एक बेशकीमती तोप भी स्थित है। और नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन अपने कंटिन्यू हो रहे हैं, क्योंकि राजस्थान जीके के 45 कंप्लीट हो गए हैं, कंप्यूटर के 10 कंप्लीट हो गए हैं। महिलाओं और बच्चों के प्रति अपराध से दो दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो देख पा देख लेते हैं इनमें से आप कितने करेक्ट कर पाओगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें मैंने कलेक्ट किए हैं जो महिलाओं और बच्चों के प्रति अपराध हैं। तो इसका जो पहला सवाल है, किस वर्ष को भारतीय सरकार के द्वारा महिला सशक्तिकरण वर्ष के रूप में घोषित किया गया है? महिला सशक्तिकरण वर्ष के रूप में कौन सा वर्ष है? सन 2000, 2001, 2002, 2003। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका बी, सन 2001 को महिला सशक्तिकरण वर्ष के रूप में घोषित किया गया है। अगला सवाल यहाँ पे, दहेज प्रथा पर प्रतिबंध लगाने हेतु देश में दहेज निरोधक अधिनियम कब लागू किया गया था? जो दहेज प्रथा पर प्रतिबंध लगाने हेतु अधिनियम लाया गया था, ये कब लागू किया गया था? 1 जनवरी 1961, 1 अप्रैल 1961, 20 मई 1961 या 5 जून 1961 से। तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, 20 मई 1961 से दहेज निरोधक अधिनियम है ये लागू हुआ था। कब हुआ था? तो 20 मई 1961, आपको ये डेट याद रखनी है।
नेक्स्ट वन यहाँ पे महिलाओं के विकास और सशक्तिकरण की समन्वित योजना कौन सी है? विकास और सशक्तिकरण की समन्वित योजना स्वावलंबन, स्वाधार, स्वशक्ति, स्वयं सिद्धा योजना। तो करेक्ट वन हो जाएगा आपकी महिलाओं के विकास और सशक्तिकरण की समन्वित योजना है स्वयं सिद्धा योजना, ऑप्शन डी करेक्ट है। स्वयं सिद्धा भारत सरकार की महिला और बाल विकास मंत्रालय के द्वारा प्रायोजित और 2000 और 2001 में प्रारंभ महिलाओं को ये योजना प्रारंभ हुई थी सन 2000 और 2001 में। महिलाओं को सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और कानूनी सशक्तिकरण समन्वित योजना है। इसके अंतर्गत महिलाओं के स्वयं सहायता समूह को छोटी बचतों हेतु प्रोत्साहित किया जाता है। अगला सवाल यहाँ पे कौन सा अधिनियम महिलाओं व बच्चों को शाम सात बजे से सुबह छः बजे तक काम पर नहीं लगाने का प्रावधान करता है? कौन सा अधिनियम है जो कि महिलाओं और बच्चों को शाम सात बजे से सुबह छः बजे तक काम पर नहीं लगाने का प्रावधान करता है? खान अधिनियम उन्नीस सौ बावन, कारखाना अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर, वर्क पैलेस बिल दो हज़ार तेरह या उपरोक्त सभी। तो सात बजे से छः बजे तक काम पर नहीं लगाने वाला प्रावधान है कि खान अधिनियम उन्नीस सौ बावन में है। ऑप्शन ए इसमें करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे क अपने तीन वर्षीय पुत्र को दिल्ली के एक उद्यान में आज रक्षित छोड़ देता है। आ तो क अपने तीन वर्षीय पुत्र को दिल्ली के एक उद्यान में छोड़ देता है। क ने कौन सा अपराध किया है? आईपीसी की धारा 317 के अधीन, आईपीसी की धारा 316 के अधीन, धारा 315 के अधीन या फिर आईपीसी की धारा जो इंडियन पीनल कोड है, भारतीय दंड संहिता, इसकी धारा कौन से के तहत इन्होंने अपराध किया है? यदि वह अपने तीन वर्षीय बच्चे को दिल्ली के एक उद्यान में ऐसे ही आरक्षित छोड़ देता है तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा आईपीसी की धारा 317 के अधीन उन्होंने अपराध किया है। धारा 317 क्या कहती है कि शिशु के पिता या माता या जो उनकी देखरेख करते हैं गार्जियन, वो व्यक्ति द्वारा उनके द्वारा 12 वर्ष से कम आयु के शिशु का आरक्षित स्थान में डाल दिया जाना और परित्याग दिया जाना ये कानूनी अपराध है और धारा 370 के तहत इनको 10 साल की अवधि तक कारावास की सजा और जुर्माने से दंडित किया जाएगा। और जो ऑप्शन में दे रखी है धारा 316, तो धारा 316 कहती है यदि कोई व्यक्ति किसी सजीव शिशु की मृत्यु करता है, जीवित शिशु की मृत्यु करता है, तो वह एक आपराधिक मानव वध का दोषी माना जाएगा और दंडनीय होगा और उस दोषी व्यक्ति को 10 साल का कारावास है। ये धारा 316 में है। यदि किसी शिशु की मृत्यु करता है कोई तो वो आपराधिक मानव वध का दोषी माना जाएगा। धारा 315 की बात करें तो शिशु का जीवित पैदा होने से रोकना, शिशु के जन्म लेने से पहले ही उनको गर्भ में ही मार देना या जन्म के पश्चात उनकी मृत्यु कारित करने के आशय से किया गया कार्य धारा 315 के अंतर्गत कानूनी जुर्म है। धारा 313 है ये स्त्री की सहमति के बिना गर्भपात करना है, धारा 313 के तहत जुर्म है। अगला सवाल यहाँ पे पोस्को एक्ट 2012 के संशोधन विधेयक 2019 के बाद 16 वर्ष से कम आयु के बच्चे पर पेनिट्रेटिव पेनेट्रेटिव यौन हमला में कितने वर्ष की सजा का प्रावधान किया गया है? जो पोस्को एक्ट 2012 का संशोधन हुआ है 2019 में, इसमें 16 वर्ष से कम आयु के बच्चे पर यदि पेनिट्रेटिव यौन हमला हो जाता है तो कितने वर्ष की सजा का प्रावधान है? 18 वर्ष से लेकर 21 वर्ष तक, 15 वर्ष से लेकर 25 वर्ष तक या 20 वर्ष से लेकर आजीवन कारावास तक की सजा व जुर्म, इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन आपका सी करेक्ट हो जाएगा। यदि बच्चा जो 16 वर्ष से कम आयु का है उन पर यौन हमला हो जाता है, वो पेनिट्रेटिव यौन हमला, तो 20 वर्ष से लेकर आजीवन कारावास तक की सजा और जुर्माना यहाँ पर हो जाएगा उन पर। नेक्स्ट यहाँ पे दुष्कर्म के लिए फांसी की सजा का प्रावधान करने वाला राज्य राजस्थान देश का कौन सा राज्य है जिसमें दुष्कर्म के लिए फांसी की सजा का प्रावधान है? ये कौन सा राज्य है राजस्थान? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, इन ऑप्शन में आपका दूसरा करेक्ट हो जाएगा। प्रथम राज्य है मध्य प्रदेश। अगला सवाल, राम व सीता हरिद्वार कुंभ के मेले में जाते हैं, जो राम व सीता उनका नाम है, और वहाँ उनका पुत्र खो जाता है, वो उसे ढूंढते हैं लेकिन नहीं मिलने पर वापस दिल्ली आ जाते हैं घर। तो राम व सीता कौन सी धारा के तहत दोषी हैं? धारा 314, 307, 317 या कोई अपराध नहीं किया उन्होंने, तो इन्होंने पुत्र खो गया है तो इनका कोई भी अपराध नहीं माना जाएगा। ऑप्शन डी करेक्ट है किसी भी धारा के तहत। अगला सवाल यहाँ पे कार्यस्थल पर महिलाओं के साथ यौन उत्पीड़न अधिनियम, तो ये अधिनियम आपको याद में रखना है। 2013 का जो कार्यस्थल पर वर्क पैलेस पर यौन उत्पीड़न अधिनियम है ये कब का है? 2013 का है। तो ये किन संस्थाओं पर लागू होता है? ये है जहाँ 10 से कम कार्यरत व्यक्ति हो। कार्यस्थल, कार्यस्थल किसको माना जाएगा? तो ऑप्शन देखिए, जहाँ 10 वर्ष से कम कार्यरत व्यक्ति हो, जहाँ 10 से 10 वर्ष नहीं 10 से कम व्यक्ति कार्यरत हो। बी है जहाँ 10 से अधिक व्यक्ति हो। सी आपका जब 50 से अधिक व्यक्ति हो। डी है आपका 50 से कम व्यक्ति कार्यरत हो। तो इसमें ऑप्शन आपका दो करेक्ट हो जाएगा, जहाँ 10 से अधिक व्यक्ति कार्यरत हो उनको वर्क पैलेस माना जाएगा। वहाँ पर यौन उत्पीड़न अधिनियम है महिलाओं पर जो वो 2013 है वो लागू होगा। और ये जो यौन उत्पीड़न अधिनियम है कार्यस्थल पर 2013, ये कब लागू हुआ था? तो इस अधिनियम को 9 दिसंबर 2013 को लागू किया गया था। नेक्स्ट यहाँ पे निम्न में से कौन सा सुप्रीम कोर्ट के द्वारा राजस्थान बनाम विशाखा केस उन्नीस में कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न की दी गई परिभाषा से संबंधित है? जो राजस्थान बनामा बनाम विशाखा केस है उन्नीस सौ सैंतालीस में कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न की दी गई परिभाषा जो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दी गई थी वो कौन सी है? तो ऑप्शन देखिए, कोई भी अस्वीकृत यौन निर्धारित व्यवहार, यौन अनुग्रह के लिए मांग या प्रार्थना, अश्लील टिप्पणी, उपरोक्त सभी। तो ये सभी आपके यौन उत्पीड़न की दी गई परिभाषा से संबंधित हैं, जो कि विशाखा केस उन्नीस सौ सत्तानवे में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा परिभाषा है। ऑप्शन डी करेक्ट है।
और कार्यस्थल पर होने वाले यौन उत्पीड़न के खिलाफ साल उन्नीस सौ सत्तानवे में सुप्रीम कोर्ट ने कुछ निर्देश जारी किए थे और सुप्रीम कोर्ट के इन निर्देशों को विशाखा गाइडलाइन के रूप में जाना जाता है, जो कि उन्नीस सौ सत्तानवे में सुप्रीम कोर्ट ने जारी किए गए थे। और फिर उसके बाद ये बिल लाया गया है 2013 में। उन्नीस सौ सत्तानवे से पहले जो महिलाओं पर कार्यस्थल पर होने वाले यौन उत्पीड़न की शिकायत है वो दी जाती थी आईपीसी की धारा तीन सौ चौवन, जो महिलाओं के साथ छेड़छाड़ होने वाले उत्पीड़न के मामले की है, और 509 के तहत दर्ज कराई जाती थी। उसके बाद विशाखा गाइडलाइन आई उन्नीस सौ सत्तानवे में और फिर यहाँ पर 2013 में ये बिल आया है वर्क प्लेस पर महिला उत्पीड़न, यौन उत्पीड़न वाला। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन कंटिन्यू करते हैं, जो कि इंडिया जीके साइंस और करंट अफेयर्स के आपके 35 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो पहला सवाल इसका, भारतीय संविधान का अंतिम व्याख्याता कौन है? मतलब संविधान की व्याख्या करने का जो अंतिम अधिकार है वो किसके पास में है? केंद्रीय मंत्रिमंडल, राष्ट्रपति, उच्च न्यायालय या सुप्रीम कोर्ट को? तो इसमें करेक्ट हो जाएगा सुप्रीम कोर्ट को है, जो कि संविधान के अनुच्छेद 132 और 133 में संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार सर्वोच्च न्यायालय को दिया गया है। उच्च न्यायालयों में ऐसे मुकदमों को जिनमें संविधान की व्याख्या का प्रश्न निहित हो तो सर्वोच्च न्यायालय में निर्णय हेतु भेजे जाने की व्यवस्था है। तो ये सुप्रीम कोर्ट के पास है अधिकार। अगला सवाल, प्रकृति में सबसे सशक्त बल कौन सा है? सबसे स्ट्रांग फोर्स कौन सा है? विद्युत बल, गुरुत्वीय बल, नाभिकीय बल या चुंबकीय बल सबसे सशक्त? तो सबसे स्ट्रांग हो जाएगा आपके सशक्त नाभिकीय बल है। ऑप्शन तीन करेक्ट है। इनके क्रम की बात करें, बहुत बार पूछा गया है इनका सही क्रम, जो कि सबसे वीक से स्ट्रांग की तरफ। तो सबसे वीक फोर्स होता है ग्रेविटेशनल फोर्स है, उसके बाद आपका वीक से वीक न्यूक्लियर फोर्स है, फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक है और सबसे मजबूत है strongest nuclear force. Strong nuclear force है जो सशक्त न्यूक्लियर फोर्स है, ये सबसे मजबूत है। उसके बाद ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स आ जाता है, फिर वीक न्यूक्लियर, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर भी है, वीक न्यूक्लियर भी है। तो सबसे स्ट्रॉन्ग है स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर, फिर वीक न्यूक्लियर यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक है, उसके बाद वीक न्यूक्लियर सबसे कमज़ोर है ग्रेविटेशनल फोर्स है। अगला सवाल यहाँ पे, खतरे के सिग्नल लाल होते हैं जबकि आंख होती है हमारी वो पीले रंग के प्रति अधिक संवेदी होती है। तो खतरे के सिग्नल लाल होने का क्या कारण है? आंख तो पीले के प्रति अधिक संवेदी होती है। ऑप्शन देखिए यहाँ पर ये है कि पीले की अपेक्षा लाल में अवशोषण कम होता है, अतः लाल काफ़ी दूर से दृश्य होता है। दो है कि लाल की अपेक्षा पीले प्रकाश में प्रकीर्णन कम होता है। तीन है लाल प्रकाश का वेवलेंथ पीले प्रकाश से अधिक है। और चार है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ऑप्शन तीन करेक्ट हो जाएगा, लाल प्रकाश का जो तरंग दैर्ध्य है वो पीले प्रकाश से अधिक होता है।
और दृश्य प्रकाश के जो विकिरणों में नीले रंग का तरंगदैर्ध्य सबसे कम, जबकि लाल प्रकाश का वेवलेंथ सबसे अधिक है। और जिसका तरंगदैर्ध्य सबसे अधिक होगा वो सबसे ज़्यादा दूरी तक पहुंच पाएगा। इसलिए जो यहाँ पर सिग्नल वगैरह होते हैं वो लाल कलर के होते हैं, क्योंकि वहाँ पर सबसे अधिक दूरी तक पहुँच पाएगा ये लाल दृश्य। बाकी वायु के कणों के द्वारा लाल प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे कम होता है, जो कि कोहरे वर्षा आदि परिस्थितियों में लाल प्रकाश अन्य रंगों की तुलना में सर्वाधिक दूरी तक दृश्य देता है। अगला सवाल, प्रेशर कुकर पकाने के समय को घटा देता है क्योंकि? तो ऑप्शन देखिए इसमें यह है कि प्रेशर कुकर में खाना जल्दी क्यों पकता है। ऑप्शन है कि भीतर के जल का क्वथनांक बढ़ जाता है, भीतर के जल का क्वथनांक घट जाता है, उच्च दाब भोजन को नरम कर देता है, ऊष्मा अधिक बराबरी से वितरित होती है। तो प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकने का जो कारण है वो है भीतर के जल का क्वथनांक बढ़ जाता है। तो जो क्वथनांक जिसमें जितना ज़्यादा होगा खाना उतना ही जल्दी पकेगा। बात करें जैसे पहाड़ी क्षेत्र में, तो पहाड़ियों में खाना है या फिर जल है उसका क्वथनांक है वो बहुत ही कम होता है, क्योंकि वहाँ पर दाब है वो कम होता है। दाब कम मतलब क्वथनांक कम, कम क्वथनांक मतलब कम ऊष्मा में भी जल उबलने लग जाएगा। तो ऊष्मा ज़्यादा होगी तो वो जल्दी पकेगा, क्वथनांक कम है तो कम ऊष्मा में उबलने लग जाएगा, क्वथनांक ज़्यादा है तो उसको ऊष्मा ज़्यादा चाहिए और ज़्यादा ऊष्मा होगी तो वो जल्दी खाना पक जाएगा। तो भीतर के जल का क्वथनांक बढ़ जाता है, प्रेशर कुकर में दाब ज़्यादा होता है, दाब ज़्यादा मतलब क्वथनांक वहाँ पर बढ़ जाएगा। अगला सवाल यहाँ पर, वेदों के प्रख्यात टीकाकार सायण किसके शासनकाल के अधीन फले फूले हैं? तो वेदों के प्रख्यात टीकाकार नाम है सायण, ये किनके शासनकाल के दौरान अधिक फले फूले हैं? बहमनी राजा, गोलकोंडा राजा, गजपति राजा या विजयनगर राजा? करेक्ट हो जाएगा विजयनगर राजा के समय है ये अधीन इनके फले फूले हैं। नाम है सायण टीकाकार, प्रख्यात है ये। तो विजयनगर साम्राज्य की बात करें तो इनकी स्थापना हुई थी 1336 में। विजयनगर शहर है ये तुंगभद्रा नदी पर है। अगला सवाल, प्रकाश वर्ष किसका यूनिट है? प्रकाश वर्ष किनकी इकाई है? बहुत बार क्वेश्चन ये रिपीट हो चुका है एग्जाम में। समय, दूरी, प्रकाश, प्रकाश की तीव्रता, तो ये इकाई है दूरी, खगोलीय दूरी है, इनकी इकाई है प्रकाश वर्ष, लाइट ईयर। ऑप्शन दो करेक्ट है। नेक्स्ट यहाँ पे दो लिस्ट है, सूची वन को सूची दो से सम्मिलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो फर्स्ट लिस्ट में आपके लेखक हैं, सेकंड लिस्ट में ग्रंथ हैं। तो कौन सा ग्रंथ किन लेखक के द्वारा लिखा गया है वो आपको सम्मिलित करना है। इनके नीचे कूट दिए गए हैं, तो कौन सा यहाँ पर कूट है वो सटीक रहेगा। ये देखिए आप ऑप्शन चारों।
तो वीडियो को पॉज कर सकते हो यदि आप ज़्यादा समय लेना चाहते हो। तो इसमें हो जाएगा दोस्तों जो जियासुद्दीन बरनी है इनके द्वारा लिखा गया है तारीख ए फिरोज शाही। तारीख ए फिरोज शाही है वो जियाउद्दीन बरनी के द्वारा लिखा गया है। फिर जो इब्न बतूता है इनके द्वारा रेहेला लिखा गया है और स्टीरियो द मोगोर ग्रंथ है ये लिखा गया है, ये आपके निकोलो मनुची के द्वारा लिखा गया है। बदायूनी के द्वारा लिखा गया है मुंतखब उल तवारिक ग्रंथ, मुंतखब उल तवारिक ग्रंथ है ये बदायूनी के द्वारा लिखा गया है। तो ये सही सम्मिलित हो जाएगा ऑप्शन डी के अकॉर्डिंग। अगला सवाल यहाँ पे, निम्न में से कौन सा सर्वाधिक प्रदूषित है? निम्न नदियों में से कौन सी नदी सर्वाधिक प्रदूषित नदी है? गोमती, पेरियार, दामोदर, महानदी। तो सर्वाधिक जो प्रदूषित नदी है वो है भारत की दामोदर नदी, ऑप्शन सी करेक्ट है, जो पश्चिम बंगाल और झारखंड से होकर बहने वाली नदी है, ये सर्वाधिक प्रदूषित नदी है। निम्न में से किसका सकल घरेलू बचत में सर्वाधिक योगदान है? निम्न में से किसका सकल घरेलू बचत में सर्वाधिक योगदान है? घरेलू वित्तीय परिसंपत्तियां, घरेलू भौतिक परिसंपत्तियां, निजी कंपनी क्षेत्र, सरकारी क्षेत्र। तो जो सकल घरेलू बचत में सर्वाधिक योगदान है वो हो जाएगा घरेलू भौतिक परिसंपत्तियां, ऑप्शन बी करेक्ट है इसमें, घरेलू भौतिक परिसंपत्तियां। अगला सवाल यहाँ पे, रेड रिबन एक्सप्रेस चलता फिरता दृश्य साधन है। तो रेड रिबन एक्सप्रेस का क्या उद्देश्य है? ए है एड्स हेतु जागरूकता करना, बी पल्स पोलियो के प्रति जागरूकता, सी है बालिका शिशु से संरक्षण, डी है सभी शिशुओं को कुपोषण से बचाने का। तो रेड रिबन एक्सप्रेस है, इनका उद्देश्य है एड्स हेतु जागरूकता, ऑप्शन ए करेक्ट है। अगला यहाँ पर तिब्बत में यरलुंग त्सांगपो नदी कौन सी है? तिब्बत में किस नदी को यरलुंग त्सांगपो नदी कहा जाता है? कौन सी नदी का नाम है यरलुंग त्सांगपो? गंगा, ब्रह्मपुत्र, सिंध, तिस्ता। तो ब्रह्मपुत्र नदी है, इसको तिब्बत में यरलुंग त्सांगपो कहा जाता है, ऑप्शन दो करेक्ट है। और इसी ब्रह्मपुत्र नदी को बांग्लादेश में प्रवेश करने पर जमुना कहा जाता है। तिब्बत में इसे यरलुंग त्सांगपो या सांगपो कहते हैं। और जो अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है तो इनका नाम दिहांग है। तो अलग अलग जगहों में ब्रह्मपुत्र नदी का अलग अलग नाम है। जो ब्रह्मपुत्र नाम है वो असम की घाटी में प्रवेश करने पर इस नदी को ब्रह्मपुत्र के नाम से जाना जाता है। इसका उद्गम कहाँ से होता है? तो ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम तिब्बत के दक्षिण में मानसरोवर के निकट चेमायुंगदुंग नामक हिम वहाँ से होता है। अगला सवाल यहाँ पे, रामानुजाचार्य किससे संबंधित है? रामानुजाचार्य हैं भक्ति द्वैतवाद, विशिष्टाद्वैत, एकस्वरवाद से संबंधित। रामानुजाचार्य हैं वो किससे संबंधित हैं? तो ऑप्शन तीन करेक्ट हो जाएगा, विशिष्ट अद्वैत यानी विशिष्टाद्वैत हो जाएगा, ऑप्शन तीन करेक्ट है इसमें। रामानुजाचार्य है वो विशिष्टाद्वैत से संबंधित हैं।
वैष्णव आचार्य रामानुज है, ये भक्ति आंदोलन के प्राचीनतम प्रचारक हैं। इन्होंने सगुण ईश्वर की उपासना पर बल दिया है। उनका मत विशिष्ट द्वैत कहा जाता है, जिनका अर्थ है ब्रह्मा अथवा ईश्वर अद्वैत होते हुए भी जीव तथा जगत की शक्तियों द्वारा विशिष्ट है। अगला सवाल, निम्नलिखित में से किस राजवंश के अभिलेख से इस परंपरा का समर्थन होता है कि लुम्बिनी शाक्य मुनि बुद्ध का जन्म स्थान था? तो कौन से राजवंश के अभिलेख से ये समर्थन होता है कि लुम्बिनी का जन्म, सॉरी बुद्ध का जन्म है वो लुम्बिनी में हुआ था? तो मौर्य, शुंग, सातवाहन या कुषाण किस राजवंश के अभिलेख से होता है? तो ये मौर्य, मौर्य राजवंश के अभिलेख से होता है। ऑप्शन एक करेक्ट है। मौर्य वंशीय शासक अशोक के रुमिनदई अभिलेख से सूचना मिलती है। तो अशोक हैं जो मौर्य वंश के शासक हैं, उनका एक अभिलेख है रुमिनदई, वहां से इंफॉर्मेशन मिलती है कि शाक्य मुनि बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ है। इस अभिलेख के अनुसार अशोक का राज्याभिषेक के 20 वर्ष बाद यहाँ आए थे। अशोक है वो उनके राज्याभिषेक के 20 वर्ष बाद है लुम्बिनी में आए थे और उसने, उन्होंने उस स्थान की पूजा की थी जहाँ शाक्य मुनि बुद्ध का जन्म हुआ था। साथ ही इस अभिलेख में लुम्बिनी के, लुम्बिनी के बुद्ध का जन्मस्थल होने के कारण इसे कर छूट प्रदान करने की घोषणा वहां पर की थी अशोक ने। अगला सवाल, प्रयाग प्रशस्ति किनके सैन्य अभियान के दौरान बारे में जानकारी देती है? प्रयाग प्रशस्ति है वो किनके सैन्य अभियान के बारे में जानकारी देती है? चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय या कुमारगुप्त? तो प्रयाग प्रशस्ति है ये समुद्रगुप्त के सैन्य अभियान के बारे में जानकारी देती है। ऑप्शन दो करेक्ट हो जाएगा। प्रयाग प्रशस्ति गुप्त राजवंश के सम्राट समुद्रगुप्त के दरबार कवि हरिसेन के द्वारा रचित लेख था, जिनका नाम है प्रयाग प्रशस्ति। ये समुद्रगुप्त के दरबारी कवि हरिसेन के द्वारा रचित एक लेख था और इस लेख को समुद्रगुप्त के द्वारा 200 ईस्वी में कौशाम्बी से लाए गए अशोक स्तंभ पर खुदवाया गया था इसी लेख को। और इनमें वर्णन है जिनमें समुद्रगुप्त ने युद्ध किया और हार गए, उन राज्यों का वर्णन है जिन्होंने समुद्रगुप्त से युद्ध किया और वो राज्य हार गए या फिर उनके अधीन हो गए हैं। वो इस कौशाम्बी से लाए गए अशोक स्तंभ पर खुदवाए गए हैं इस परिस्थिति में, जो कि समुद्रगुप्त के कवि हरिसेन के द्वारा रचित हैं प्रयाग प्रशस्ति। अगला सवाल, हाल ही में भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने मॉस्को में भारतीय दूतावास में किस महापुरुष की प्रतिमा का अनावरण किया है? तो करंट के क्वेश्चन यहाँ पर पाँच छह क्वेश्चन मैंने इसमें शामिल किए हैं। तो एस जयशंकर ने जो मॉस्को में भारतीय दूतावास में किस महापुरुष की प्रतिमा का अनावरण किया है? तो ऑप्शन देख सकते हो, करेक्ट आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी की प्रतिमा का उन्होंने अनावरण किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की प्रस्तावित रूस यात्रा से ठीक पहले उनकी यात्रा की तैयारियों को अंतिम रूप देने के लिए विदेश मंत्री जयशंकर रूस गए थे दो दिवसीय दौरे पर, और विदेश मंत्री बनने के बाद उनकी वो पहली यात्रा थी। और इन्होंने यहाँ पर 150।
महात्मा गांधी की जयंती पर मॉस्को में भारतीय दूतावास परिसर में एक प्रतिमा का अनावरण किया था। अगला सवाल, अगस्त 2019 में किस देश ने अपनी बैलिस्टिक मिसाइल गजनवी का सफलतापूर्वक परीक्षण किया? गजनवी मिसाइल है वो किन, कौन से देश ने अगस्त 2019 में सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? नेपाल, पाकिस्तान, बांग्लादेश, भूटान। करेक्ट आंसर हो जाएगा पाकिस्तान ने किया है ये सफल परीक्षण। और ये मिसाइल 290 किलोमीटर तक मार कर सकती है। इस मिसाइल का परीक्षण है कराची के पास सोनमियानी उड़ान परीक्षण रेंज में किया गया था। ये मिसाइल 700 केजी विस्फोटक ले जाने में सक्षम है। अगला सवाल, निम्नलिखित में से किसने हाल ही में 24वें महालेख नियंत्रक के रूप में कार्यभार संभाला है? ऑप्शन देखिए आप, अनिल कौशिक, देवेंद्र नारायण, सोमा रॉय, जतिन प्रसाद। काफी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का सवाल है। 24वें महालेखा नियंत्रक के रूप में हाल ही में कार्यभार किसने संभाला है? तो सोमा रॉय ने संभाला है। ऑप्शन सी करेक्ट है। केंद्र सरकार ने 1986 बैच की भारतीय सिविल लेखा सेवा अधिकारी सोमा रॉय बर्मन को नया महालेख नियंत्रक यानी controller general of account CGA नियुक्त किया है। कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल की बात करें तो ये हैं दोस्तों राजीव महर्षि और कंट्रोलर जनरल और ऑफ अकाउंट है सोमा रॉय बर्मन। अगला सवाल, निम्नलिखित में से किस दिन विश्व मृदा दिवस मनाया जाता है? विश्व मृदा दिवस 1 दिसंबर, 3 दिसंबर, 5 दिसंबर, 4 दिसंबर। तो इसमें आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा सी, 5 दिसंबर को विश्व मृदा दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य है किसानों और आम लोगों को मिट्टी की महत्ता के बारे में जागरूक करना। और इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो शुरुआत हुई थी सबसे पहले ये खास दिन संपूर्ण विश्व में 5 दिसंबर 2014 को मनाया गया था। इस दिवस को खाद्य व कृषि संगठन के द्वारा मनाया जाता है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 84, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में लोकसभा तथा राज्य विधानसभाओं में एस सी एस टी के लिए आरक्षण की अवधि को और कितने साल हेतु बढ़ाने संबंधी प्रस्ताव को मंजूरी, मंजूरी दे दी है? तो लोकसभा राज्य विधानसभा में एस सी एस टी के लिए आरक्षण की अवधि को बढ़ाने की मंजूरी कितने साल के लिए दे दी है? 7, 5, 3, 10 साल। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका डी। इन श्रेणियों के लिए लोकसभा और विधानसभाओं में आरक्षण की अवधि है ये 25 जनवरी 2020 को समाप्त होने वाली थी, लेकिन इस विधेयक को मंजूरी के बाद लोकसभा और विधानसभा में आरक्षण की अवधि बढ़ाकर 25 जनवरी 2030 यानी 10 वर्ष के लिए बढ़ा दी गई है। अगला सवाल, टाइम मैगजीन ने 2019 के लिए पर्सन ऑफ द ईयर निम्न में से किसे चुना है? 2019 के लिए person of the year Time magazine ने किसे चुना है? Greta Thunberg, Narendra Modi, Amit Shah, Donald Trump.
करेक्ट आंसर हो जाएगा आपके ग्रेटा थनबर्ग को चुना है। ऑप्शन ए करेक्ट है। ग्रेटा ने सबसे कम उम्र में ये सम्मान हासिल किया है। वे अपने प्रभावशाली और आक्रामक भाषणों के लेकर चर्चा में हैं। इन्होंने इस साल संयुक्त राष्ट्र की जो क्लाइमेट एक्शन समिट में भाषण दिया था और दुनिया भर में इस भाषण की काफ़ी तारीफ हुई थी। और बता दें कि ग्रेटा एस्परबर्गर सिंड्रोम से पीड़ित हैं। एस्परगर सिंड्रोम है, उनसे ग्रेटा थनबर्ग पीड़ित हैं। अगला सवाल, टेबल शर्करा किस प्रकार की शर्करा है? टेबल शर्करा है वो किस प्रकार की है? तो फ्रक्टोज, गैलेक्टोज, ग्लूकोज, सुक्रोज। तो इसमें आपका हो जाएगा सुक्रोज। सुक्रोज को कहा जाता है टेबल शर्करा। ऑप्शन चार करेक्ट है। और नेक्स्ट यहाँ पे औसत मानव मस्तिष्क का वजन होता है। ह्यूमन ब्रेन का जो एवरेज वेट होता है वो कितना होता है? तो वो होता है, आप ऑप्शन देखिए यहाँ पर एक पॉइंट चौंसठ, एक पॉइंट छत्तीस, एक पॉइंट छियालीस, एक पॉइंट तिरसठ है। तो तेरह सौ से लेकर चौदह सौ ग्राम यानी लगभग ये एक पॉइंट छत्तीस के जी आप कह सकते हो। ऑप्शन दो करेक्ट है। अगला सवाल यहाँ पे मानव शरीर में रक्त की अपर्याप्त आपूर्ति को क्या कहते हैं? काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल। मानव शरीर में रक्त की अपर्याप्त आपूर्ति, इस्कीमिया, हाइपरीमिया, हिमोस्टेसिस, हेमोरेज क्या कहा जाता है? तो इसे इस्कीमिया कहते हैं, जिसमें मानव शरीर में रक्त की अपर्याप्त आपूर्ति होती है। ऑप्शन ए करेक्ट है। यदि मानव शरीर में रक्त की अपर्याप्त आपूर्ति हो तो इसे इस्कीमिया कहते हैं। इसकी वजह से ऊतक में खाद्य पदार्थ नहीं पहुंच पाता है और वह मर जाती है। अगला सवाल यहाँ पे, भारत संविधान नागरिकों के लिए आर्थिक न्याय किसके माध्यम से सुनिश्चित करता है? भारत का संविधान नागरिकों के लिए आर्थिक न्याय है वो किसके माध्यम से सुनिश्चित करता है? ए है आपके मौलिक अधिकार, बी मौलिक कर्तव्य, सी प्रस्तावना, डी राज्य की नीति के निदेशक सिद्धांत। तो करेक्ट वन हो जाएगा ऑप्शन चार, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत है। भारतीय संविधान की वैसे तो प्रस्तावना में सभी नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय प्रदान करने का संकल्प है, लेकिन बात आती है सुनिश्चित करने की सामाजिक एवं आर्थिक न्याय सुनिश्चित करने हेतु प्रावधान संविधान के भाग चार में प्रस्तुत जो राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत है उसके अंतर्गत है। तो ऑप्शन चार आपका सही हो जाएगा। झूम कृषि अभी भी कहाँ प्रचलित है? झूम खेती अभी भी कहाँ पर होती है? मिजोरम, नागालैंड, मणिपुर, ये सभी कौन से ऑप्शन करेक्ट हैं? तो ये सभी इन तीनों राज्यों में झूम कृषि होती है। झूम कृषि क्या होती है? तो झूम कृषि की बात करें तो उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में पेड़ एवं वनस्पतियों को काटकर उस स्थान को साफ करके बची हुई वनस्पतियों को जलाकर उस स्थान पर जो कृषि की जाती है उसे स्थानांतरित या झूम खेती कहते हैं।
इस क्रिया में जो जले हुई पेड़ वनस्पतियां हैं वो राख उर्वरक का काम करती हैं और ऐसी कृषि सारे पूर्वोत्तर भारत में पहाड़ियों पर आदिम जातियों के द्वारा की जाती है। नेक्स्ट वन यहाँ पे मेगावाट बिजली के नापने की इकाई है। मेगावाट है वो कौन सी बिजली के नापने की इकाई है? उत्पादित की जाती है उस बिजली को, या जो उपभोग की जाती है, बचत की जाती है, या ट्रांसमिशन में ह्रास होती है। तो मेगावाट बिजली मापने की इकाई है, काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है। तो जो बिजली उत्पादित की जाती है उसको मापने की यूनिट है मेगावाट, ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट वन यहाँ पे समस्थानिक सी चौदह किससे संबंधित है? कैंसर निदान से, पृथ्वी के आयु निर्धारण से, फोजिल्स यानी जीवाश्म के आयु निर्धारण से, अनुरेखक तकनीक से। तो जो आइसोटॉप सी चौदह है ये किससे संबंधित है? तो ये फोजिल्स जीवाश्म के आयु निर्धारण से संबंधित है, ऑप्शन सी। अगला सवाल यहाँ पे किसी परमाणु के लिए प्लम पुडिंग मॉडल किसके द्वारा दिया गया था? किसी परमाणु के लिए प्लम पुडिंग मॉडल की बात करें तो ऑप्शन देखिए Antoine Lavoisier, Robert Boyle, Ernest Rutherford, J J Thomson. Plum pudding model किसके द्वारा दिया गया था? तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, जे जे थॉम्सन के द्वारा दिया गया था। प्लम पुडिंग मॉडल 1904 में जे जे थॉम्सन के द्वारा प्रस्तावित एक परमाणु का अप्रचलित वैज्ञानिक मॉडल है। उन्होंने इस मॉडल में क्या बताया कि परमाणु गोल आकृति वाले होते हैं। उन्होंने बताया कि परमाणु गोल आकृति वाले होते हैं तथा परमाणु में धनावेश युक्त अनगिनत कण मौजूद रहते हैं और ऋणावेश युक्त कण इलेक्ट्रॉन भी इसमें उपस्थित रहते हैं और ये दोनों कण परमाणु में इस प्रकार व्यवस्थित रहते हैं जैसे तरबूज के भीतर उनके बीज थोड़ी थोड़ी दूरी पर होते हैं या फिर पुडिंग में किशमिश होते हैं, उसी प्रकार ऋणावेश युक्त कण इलेक्ट्रॉन और धनावेश युक्त अनगिनत कण है वो मौजूद रहते हैं। ये बताया था प्लम पुडिंग मॉडल में जे जे थॉम्सन ने 1904 में दिया था। जो राष्ट्रीय विकास परिषद कब गठित की गई थी? ऑप्शन देखिए 26 जनवरी 1950, 15 मार्च 1950, 6 अगस्त 1951 या फिर 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ था? तो करेक्ट हो जाएगा आपके 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन हुआ था। इनके अध्यक्ष कौन होते हैं? तो अध्यक्ष होते हैं प्रधानमंत्री। नेक्स्ट यहाँ पे विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित दूरबीनी वेधशाला कहाँ पर है? सबसे ऊंचाई पर स्थित जो दूरबीनी वेधशाला है कोलंबिया, भारत, नेपाल, स्विट्जरलैंड कहाँ पर है? तो ये इंडिया में है। और इंडिया में कहाँ पर है? तो विश्व की सबसे ऊंची जगह पर स्थित वेधशाला भारतीय खगोलीय वेधशाला लद्दाख में स्थित है, भारत में। नेक्स्ट यहाँ पे मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? तो ये जो एमबीसी पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम हुआ था अगस्त 2018 में, ये पूछा हुआ सवाल है। मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? सेरेबेलम, सेरेब्रम, मेडुला या थैलेमस? तो सेरेब्रम भाग है, ये मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है, ऑप्शन बी करेक्ट है इसमें। तारों की मोटाई मापने के लिए प्रयुक्त होने वाला उपकरण, ये भी राजस्थान पुलिस जो एमबीसी का एग्जाम हुआ था उसमें पूछा हुआ है। तार की मोटाई मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण कौन सा है?
Screw gauge, volt meter, rheostat या गैल्वेनोमीटर। तो स्क्रू गेज के द्वारा तार की मोटाई को माप सकते हैं, उसकी त्रिज्या। अगला सवाल यहाँ पे, कृत्रिम ऊनी वस्त्र के निर्माण के लिए किस कृत्रिम रेशे का प्रयोग किया जाता है? कृत्रिम ऊनी वस्त्र के निर्माण के लिए एक्रेलिक, नोवालोक, पॉलीविनाइल क्लोराइड जो पीवीसी है, पॉलीथीन। तो ये लास्ट के तीन सवाल हैं जो अभी आए हैं, ये एमबीसी में पूछे हुए हैं पुलिस कांस्टेबल राजस्थान में। कृत्रिम ऊनी वस्त्र के निर्माण के लिए कौन सा कृत्रिम रेशा प्रयोग में होता है? तो एक्रेलिक होता है, ऑप्शन ए इसमें करेक्ट हो जाएगा। हाल ही में महिला और बाल विकास मंत्रालय ने यूनिसेफ के द्वारा चलाई गई किस पहल को लॉन्च किया है? युवा पहल, सफर पहल, नमन पहल, लक्ष्य पहल, जो कि महिला और बाल विकास मंत्रालय ने यूनिसेफ के द्वारा चलाई गई पहल को लॉन्च किया है। तो ये पहल है दोस्तों युवा पहल, ऑप्शन ए करेक्ट है। और इसका जो लक्ष्य है वो है 10 से 14 साल के किशोरों हेतु शिक्षा और कौशल विकास को बढ़ावा देना। इसके अलावा साल 2030 तक निजी क्षेत्रों के साथ कार्य करके 50 मिलियन युवा महिलाओं और युवा पुरुषों को यहाँ पर आर्थिक अवसर प्रदान करना, ये भारत की लिंगानुपात को चुनौती कम करने में मददगार साबित होगी। लास्ट क्वेश्चन रहेगा, हरिहर और बुक्का के द्वारा स्थापित राजवंश को संगम राजवंश के नाम से जाना जाता है। जो हरिहर और बुक्का के द्वारा स्थापित राजवंश है उसको संगम राजवंश जाना जाता है। संगम नाम क्यों पड़ा ये बताइए आप। ऑप्शन है ये संगम युग से अनुप्राणित था, बी है नए राज्य की राजधानी कृष्णा और तुंगभद्रा के संग, संगम पर थी, सी नया राज्य विद्वानों का संगम आयोजित करता रहता था, डी है हरिहर और बुक्का के पिता का नाम संगम था। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, हरिहर और बुक्का के पिता का नाम संगम था। बात करें विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किनके द्वारा की गई है, बहुत बार पूछा हुआ है, तो हरिहर और बुक्का के द्वारा की गई है। तो दोस्तों यहाँ पर सभी सौ क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आप कमेंट करके ज़रूर बताइए इन सौ में से आपके कितने क्वेश्चंस करेक्ट हो रहे हैं और आपको कितनी तैयारी की ज़रूरत है, इससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा। और जो डेली आपको चाहिए कि इस टाइप से एक मॉडल पेपर मिले तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए, जितना अच्छा रेस्पॉन्स आएगा उसके अकॉर्डिंग आपको डेली इस टाइप से एक इम्पोर्टेंट सवाल एक्स्ट्रा फैक्ट सहित मिल जाएगा। बाकी इसकी pdf फाइल टेलीग्राम चैनल से आप अभी डाउनलोड कर सकते हो। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस सीरीज से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करके पास के बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करना। मिलते हैं अगले पार्ट के साथ, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।